वीडियो को लाइक कर दो सारे के सारे भाई। स्टार्ट कर लूँ? चलिए जी, तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। और आप सब लोगों के लिए complete paper 1 and paper 2 computer science लेकर आती हूँ, जिसके अंदर मैं अदिति आप सब लोगों का थॉरो revision इस वक्त करा रही हूँ। और हम लोग जो है वो पूरी मेहनत कर रहे हैं कि आप लोगों के लास्ट मोमेंट पे जो हेल्प हो सकती है वो हम कर दें, है ना। इसी के साथ साथ बहुत सारी फ्री ऑफ कॉस्ट चीजें हैं जो इस वक्त JRFAdda आप लोगों के लिए लेके आया है, जिसमें से offline test is one of them. ये आप लोग दे सकते हो इन सब सिटीज के अंदर। रजिस्ट्रेशन आप ऑनलाइन भी कर सकते हो, नहीं तो आप लोग वॉक इन रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो कि आप तुरंत वहां पर पहुंच जाओ और फिर रजिस्टर कर लो, तो ये भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। paper 1 और पेपर 2 का जो टेस्ट सीरीज है, अगर आप ये लेना चाहो तो ये आप ये भी ले सकते हो, इस वक्त अवेलेबल है। इसके अलावा आपको पता ही है कि आज से जो है वो पेपर 2 के भी दमदार रणभूमि वाला revision जो है वो अपन स्टार्ट कर दिए हैं, जिसके अंदर एजुकेशन, सोशोलॉजी, मतलब कुल मिला के सारे पेपर 2 होंगे। अपना पेपर 2 5 पी एम ही रहेगा, है ना, और डेडिकेटेड तरीके से अपन यहाँ पर पढ़ाई करने वाले हैं। सही है। अगर आपको लगता है कि आप मेरे साथ में तैयारी कंटिन्यू करना चाहते हो, और अभी तो हम लोग यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं क्योंकि लास्ट टाइम है एग्जाम का, पर आप पूरा कोर्स पढ़ना चाहते हो मेरे साथ में, पूरा कंसेप्चुअलाइजेशन वाला करना चाहते हो पार्ट, तो आप लोगों के लिए paper 1 प्लस पेपर 2 का पूरा कोर्स है जो दिसंबर का आ चुका है। ये कोर्स आप ले सकते हो। आपके पास में JRFAdda application है, वहां जाके आप लोग इस कोर्स में स्टार्ट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 1 रीजनिंग का आप लोगों के सामने है, मैं नहीं बता रही हूँ, आपको सॉल्व करना है और मुझे बताना है इसका क्या आंसर आने वाला है। Abhishek is the son of Amitabh's father's sister. Prakash is the son of Teji, who is the mother of Vikas, who is a male and granddaughter or grandmother of Amitabh. Harivansh is the father of Neela and grandfather of Abhishek. Tej is the wife of Harivansh. तो विकास की वाइफ नीला से कैसे रिलेटेड है ये आपको बताना था। चलिए, सबसे पहला आंसर मेरे पास में आ चुका है। अब let's see कि सही है कि नहीं है, बट पहला आंसर मेरे सामने आ गया है। ओके, जल्दी जल्दी करेंगे ये, है ना, इतना कोई लंबा टेस्ट नहीं चलाना है हमको। जल्दी जल्दी सब लोग आंसर करो मुझे।
सभी का बी आ रहा है क्या? चलिए, देसी ट्रैवल, ट्रैवलर, देसी ट्रैवलर करके जिनका भी आईडी है उनका आंसर सबसे सही है, बाकी सभी का बी आ रहा है, सिर्फ एक वही है जिनका आंसर सी आ रहा है, तो सी इनका करेक्ट आंसर है। सबसे पहले इन्होंने ही सही आंसर दिया है। चलिए let's see जिन बच्चों का गलत आया है, आइए सॉल्यूशन देखते हैं क्या बोल रहा है। आपसे ही बोल रहे हैं अभिषेक जो है वो सन है किसके? अमिताभ के फादर के सिस्टर के। अमिताभ के फादर, अमिताभ के फादर, उनके फादर हो गए, उनकी सिस्टर है, उनके सन है कौन? अभिषेक। मुझे एक बात बताओ, इस कंडीशन में अमिताभ और अभिषेक सेम जनरेशन में आ गए क्या? अब यहाँ पर क्या गड़बड़ हुई है, ये अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन, हरिवंश राय बच्चन, ये मिक्स कर दिए हो आप लोग, जहां तक मुझे लग रहा है। ऐसा होगा नहीं क्योंकि ये दोनों सेम पे आ जाएंगे। इनके फादर के सिस्टर का बेटा है, तो बेसिकली ये दोनों आपस में कजन हो गए हैं। नाम पे नहीं जाना है कि अब मैम बच्चन साहब की बात हो रही है, ऐसा नहीं है। Prakash is son of Teji who is the mother of Vikas. Prakash जो है वो तेजी के सन है। अब यहाँ पर मुझे पता नहीं कहाँ सेट करूँ, तो अलग से सेट कर देती हूँ। तेजी है, तेजी जो है उनके दो सन बता दिए। देखो Prakash is the son of Teji, तो देखो प्रकाश भी है who is mother of Vikas as well, तो ये दोनों भी आपस में भाई हो जाएंगे, दोनों मेल है। और उनकी ग्रैंड मदर है, भैया ग्रैंड मदर है किसकी? अमिताभ की, तो यानी इसके ऊपर वाली जनरेशन में ये लोग चले जाएंगे, ठीक है जी, इसके ऊपर वाले जनरेशन में चले जाएंगे। हरिवंश जो है वो फादर है नीला के और ग्रैंड फादर है अभिषेक के, यानी कि इनका जो नाम है, इनका नाम दिया हुआ है आपको हरिवंश। आगे ये कह रहे हैं कि जो तेजी है वो वाइफ है हरिवंश की, तो तेजी जो होगी वो वाइफ हो जाएगी हरिवंश की। तो कुल मिला के बहुत ही आसान है बात कि हरिवंश है, उनकी वाइफ है तेजी, उनके सन हो जाएंगे दोनों प्रकाश, विकास और उनकी सिस्टर नीलम, नीला जो भी है नीला, और उनकी डॉटर अभिषेक, उनके सन अभिषेक हो जाएंगे और साथ में अमिताभ हो जाएंगे। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि कैसे रिलेटेड होंगे, सिस्टर इन लॉ के तौर पे रिलेटेड होंगे। बिल्कुल सही, बहुत ही कम बच्चे ने सही आंसर दिया है। इस तरीके से आप लोग देख लो, ये आपका चार्ट बनेगा, है ना। हम नाम पे चले गए हैं, नाम पे नहीं जाना था, नहीं इजी था, नाम पे नहीं जाना था। मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन इसीलिए थोड़ा इंटरेस्टिंग हो गया क्योंकि हमको क्या लगा, अरे अमिताभ के तो फादर हैं अभिषेक के, ऐसे होगा क्योंकि हरिवंश है, तेजी भी है, सब फैमिली मेंबर्स के नाम आ गए हैं, तो ऐसे नहीं होने वाला था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैच the column question है, आईसीटी का सवाल है। Let's see इसमें क्या गड़बड़ करते हो आप लोग। एडोब है, वेब ब्राउजर है, कंपाइलर है और डिवाइस ड्राइवर है। आपको ये बताना है इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है। एडोब, वेब ब्राउजर, कंपाइलर, संकलक, ये मेरे को नहीं बिल्कुल पता भाई कि इसका मैं गारंटी नहीं लेती हूँ, पहले बता दूँ, कंपाइलर ही पढ़ लो, और device driver. A B C, A C D, B C D या ए बी डी।
अगेन जो सबसे पहले सही आंसर देगा उसी का नाम अनाउंस करने वाले हम। डी, आधे से ज्यादा जनता डी आंसर दे रही है। कोई मुझे बता सकता है रीजन क्यों डी? रीजन भी बताना है साथ में, क्यों डी? देखो अगर देखा जाए तो मैं बात करूं तो देखो जो आप लोगों का एडोब है, वेब ब्राउजर है, कंपाइलर है, डिवाइस ड्राइवर है, है तो सारे के सारे ही सॉफ्टवेयर, इजंट it? सारे के सारे है तो सॉफ्टवेयर ही ना। हाँ मैम, कुछ ऐसे हैं जो सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं जैसे कि ये दोनों, और मैम कुछ ऐसे हैं जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, इजंट it? कुछ जो है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर है और कुछ जो है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या देके आओगे? अब ए भी आंसर आ रहा है, बी भी आंसर आ रहा है, सी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है। बेसिकली चारों ही आंसर कर दिया आपने तो। बट कोई मुझे रीजन दे सकता है कि हम क्या करें, क्योंकि है तो सारे के सारे ही सॉफ्टवेयर है। अरे सारे के सारे हैं तो सॉफ्टवेयर ही ना। मैं क्या करूं अब इस सिचुएशन में, कैसे आंसर करूं? देखो एडोब और वेब ब्राउजर तो हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि ये तो हंड्रेड परसेंट वो सॉफ्टवेयर की भी सॉफ्टवेयर वाली कैटेगरी में आते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इनको हम लोग बोलते हैं। तो ए और बी तो आना ही आना चाहिए, ठीक है ना, इसीलिए मैं इस ऑप्शन को एलिमिनेट करूंगी। यहाँ पर ए नहीं है, इसको एलिमिनेट करूंगी। अब मैं कैसे चूज करूं कि मुझे सी पे जाना है या फिर डी पर जाना है, कैसे चूज करूं मैं? वेरी गुड, रेखा अग्रवाल हैं जिन्होंने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर उन्होंने दिया है। क्यों मैम आप ऐसे चूज नहीं कर सकते, है तो सारे के सारे ही सॉफ्टवेयर, बट अगर आप थोड़ा गौर फरमाओ तो एडोब अकेले में यहाँ पर क्या है, एक कंपनी का नाम है, एक सॉफ्टवेयर कंपनी है जिसका नाम है एडोब। एडोब एक्रोबैट अगर लिख दूं तो वो सॉफ्टवेयर आता है। <clears throat> अरे अगर मैं इन सब में कोई एलिमिनेट कर पाऊंगी तो मैं ए एलिमिनेट करूंगी और इसीलिए करेक्ट आंसर देके आऊंगी बी, क्योंकि एडोब जो है वो एडोब एक्रोबैट एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, बट अगर अलोन मैं एडोब लिखकर दे दूं तो ये तो एक सॉफ्टवेयर कंपनी का नाम है, जबकि वेब ब्राउजर कोई सॉफ्टवेयर का नाम, कंपनी का नाम नहीं है, ये एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। डिवाइस ड्राइवर भी एक तरीके के क्या है आप लोगों के सिस्टम सॉफ्टवेयर, जैसे कि बायोस सेटिंग जिनके अंदर होती है, कम कुल मिला के सारे इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस का सारा मैनेजमेंट इसी के अंदर लिखा हुआ होता है। कंपाइलर एक तरीके का यूटिलिटी प्रोग्राम है जो भी सिस्टम सॉफ्टवेयर का ही पार्ट है, तो ये भी क्या है आप लोगों के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो ओनली एक ऐसा ऑप्शन है जिसको मैं एलिमिनेट कर सकती हूँ, यहाँ पर ये गड़बड़ हो रही है, इसीलिए करेक्ट आंसर बीसीडी लगा के आ जाएंगे हम, ठीक है। क्योंकि अगर आप लोग गूगल भी करके देख लोगे तो भी आपको ये चीज समझ में आएगी कि एडोब जो है वो एक कंपनी का नाम है, ठीक है। एडोब क्या है, कंपनी का नाम है। समझ में आ गया क्या? बढ़िया मजेदार सवाल है ये, बहुत मजेदार सवाल है ये। बाकी तो सब क्या होता है ये मैंने यहाँ पर लिख ही दिया है, आप लोगों को पता ही है कि कौन सा क्या चीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ड्रिल और प्रैक्टिस जो ये सॉफ्टवेयर होते हैं इनका क्या इस्तेमाल होता है। ड्रिल और प्रैक्टिस, ये ड्रिल वो वाला ड्रिल नहीं कि ड्रिल मशीन लेके जूम करके शुरू हो गए, ये वो वाला नहीं है, कुछ और है, है ना, ये वो नहीं है पता लगे सारे के सारे शुरू हो गए, खड्डे कर रहे हैं पड़ोसी के छत पे, ठीक है। इतने आसान क्वेश्चन नहीं लाऊंगी मैं, ऑब्वियसली थोड़ा घुमा के ही पूछूंगी। अच्छा ये भी भाई मैं बता रही हूँ, एक यूनानिमस आंसर क्यों नहीं आता है? एक सी कह रहा है, दूसरा ए कहेगा, फिर सी फिर ए, क्या लग रखा है ये? चलिए मैं सबसे पहले जिन्होंने सबसे सही आंसर दिया उनको देख लेती हूँ। सावित्री हैं जिन्होंने सही आंसर यहाँ पर दिया है। सबसे पहले correct answer option number A उन्होंने दिया है। ड्रिल एंड प्रैक्टिस सॉफ्टवेयर का क्या मतलब होता है? ड्रिल एंड प्रैक्टिस सॉफ्टवेयर का मतलब होता है कि आपके लिए एक तरीके से प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म ये दे दें तो आप बार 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 क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, बार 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 प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए नहीं हो सकता, रिपीट कंटेंट के लिए भी नहीं हो सकता, रिमेंबर कंटेंट के लिए भी नहीं हो सकता। ड्रिल एंड प्रैक्टिस का मतलब है किसी काम को बार बार करना और फिर उसकी प्रैक्टिस करके उससे सीखना, फिर करना, फिर सीखना, फिर करना, फिर सीखना। जैसे फॉर एग्जाम्पल JRFadda app जो है अपनी, उस पर डेली की एक क्विज आती है आप लोगों के लिए, राइट। तो वो जो क्विज है वो क्या है, ड्रिल एंड प्रैक्टिस है। उसको क्विज को करते हो, आंसर सही होता है तो बढ़िया बात है, नहीं होता है तो उसका कॉन्सेप्ट रिवाइज करते हो, फिर दोबारा आते हो, फिर दोबारा से टेस्ट देते हो। सेम चीज मॉक टेस्ट में भी हम यही करते हैं, क्या, drill and practice, drill and practice, ये वो वाला आंसर है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए। इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आपको पढ़ने हैं ड्रिल एंड प्रैक्टिस के, ये आप लोगों के आईसीटी इन टीचिंग के अंदर भी यूज किया जाता है। तो प्रैक्टिस होने के लिए फीडबैक देता है स्टूडेंट को इमीडिएट, जैसे होता है ना मॉक टेस्ट आपने दिया, जितने भी बच्चे जिन्होंने टेस्ट सीरीज ली है उनको पता होगा, जैसे ही उसका टेस्ट सीरीज कंप्लीट होता है या टेस्ट उसका एक कंप्लीट हुआ, उसके सामने उसका कंप्लीट चार्ट आ जाता है, एक कंप्लीट पाई चार्ट आता है आपके सामने कि आपकी एक्यूरेसी कितनी थी, कितने आपने जो मार्क किए, कितने आपने अनमार्क छोड़ दिए, आपने पर क्वेश्चन कितना टाइम लिया है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, आपकी और बाकी जो बच्चे पाँच हज़ार दस हज़ार लोग जो ये टेस्ट दे रहे हैं उनमें आपकी क्या रैंक आ रही है, उनकी क्या एक्यूरेसी है, आपकी परसेंटाइल कितनी बन रही है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को एनालिटिक्स में शो करता है ना टेस्ट के इमीडिएटली बाद में। वो क्यों शो करता है? वो इसीलिए शो करता है सो that बच्चे को समझ में आए हाँ मेरा फीडबैक आ गया है, अब दोबारा से मुझे क्या करना है, इस तरीके से काम करना है, राइट। मोटिवेशन आता है, ऑब्वियसली इंट्रिंसिकली मोटिवेट होते हो आप इस चीज़ को लेकर, अपने ओन पेस पर आप लर्न कर सकते हो। आईसीटी का बेस्ट फैक्टर यही है। आज मैं अगर आपको ये वीडियो रिकॉर्डिंग दे दूँ तो बढ़िया जाओगे, टू एक्स पे लगाओगे, पॉइंट फाइव एक्स पे लगाओगे, एक बार देखोगे, दो बार देखोगे, आगे करोगे, पीछे करोगे। ट्रेडिशनल क्लास में ये नहीं हो सकता। टीचर का भी टाइम बच जाता है। मैंने आपके लिए क्विज डाल दी, अब मैं दूसरा काम कर सकती हूँ, आप अपने आप पे क्विज डाल सकते हो, राइट। और ग्रुप वर्क, ग्रुप वर्क भी होता है, राइट। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option number A. Important method है, आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, पर ऑप्शन थोड़े मजेदार हैं। ऑप्शन में आएगा मुझे मजा बहुत हो रहा है ना मैम, बहुत इजी क्वेश्चन आप लाते हो यार अदिति मैम, क्या यार, अब तो मेरे को ऑप्शन में भी याद हो गया है मैम। करो, आप ही बोले थे मुझे कि मैम आजकल क्या है, क्या चल रहा है आजकल, तबीयत ठीक नहीं है आपकी, इजी सवाल ला रहे हो आप। ठीक, let's see. अरे वाह भैया, यूनानिमस आंसर आ गए। देखो मुझे पता नहीं एक्चुअली में कि किसने सबसे पहले आंसर दिया है, क्योंकि बी तो बहुत सारे दिख रहे हैं। अ, अबंतिका जी हैं जिन्होंने फोर डॉट बी लिखा है, तो मैं मान लेती हूँ कि उनका आंसर सही होगा। आई मीन उनका आंसर सबसे पहले आया है, तो इसीलिए करेक्ट आंसर हम लोग कर देते हैं फोटोशॉप। अच्छा ये इजी था सवाल, सॉरी है ना, मैंने थोड़ा ज़्यादा इसको सोच लिया कि ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि मैम फोटोशॉप पे तो हमारा आधा जीवन चल रहा है। <laughs> फोटो खींचने के बाद, फोटो खींचने में तो हमको बीस ही सेकंड लगते हैं, पर इंस्टाग्राम पे इसको अपलोड करने में हमको बीस दिन लग जाते हैं, क्योंकि हर दिन हम फोटोशॉप यूज करके उसमें कुछ एडिट कर रहे होते हैं ना, एक परफेक्ट पिक्चर बना रहे होते हैं।
मैं भूल गई कि फोटोशॉप तो आपका रोज का काम है, तो आप तो बहुत ज़्यादा अच्छे से जानते होंगे उसको, है ना। एकदम फोटो खींचा तब तक हम नवाजुद्दीन सिद्दीकी लग रहे थे, और जैसे ही इंस्टाग्राम पे अपलोड किया अचानक कटरीना कैफ लगने लग गए। तो ये जो ट्रांजेक्शन है ये तो मैम हमारा यू इसे बाएं हाथ का खेल है, सही है ना। तो मैम हमको पता है, ये आप मत बताओ हमको। चलिए मैं आप लोगों से एक और इसका लेयर्ड क्वेश्चन पूछती हूँ। इसके डेवलपर कौन थे या कब आया था ये, कब आया था? देखो इसका ईयर आप लोग याद रखना, 1988 के अंदर ये आया था। 1988 बहुत पुराना, एटीज में आ गया था, आज तक चल रहा है ये, अपडेशन होते रहते हैं इसके अंदर, एडॉप्ट भी इसमें इतना इनपुट देते हैं। और है ना, दो भाई थे जॉन एंड थॉमस। तो जॉन एंड थॉमस दो भाई हैं, फोटो एडिटर एप्लीकेशन है ये, इन्होंने ये बनाया था, ठीक है। नाम सरनेम आई थिंक कनॉल लिखा है मैंने, कनॉल है या ऐसा कुछ है, हाँ ठीक है। 1988 में ये आया था, ठीक है जी। आपको अगर जो थंबनेल्स दिखते हैं ना, जो अभी ये थंबनेल बन रहे हैं, ये भी कौन, ये भी जो है हमारे एडिटर, वो किस पे बनाते हैं, फोटोशॉप पे ही बनाते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए पूछा हुआ है कि what are the advantages of coding audio visual objects. इस टाइप के क्वेश्चन आपके 2021 में ना बड़े पूछे गए थे। एक रैंडम सवाल पूछा जाता ही है, स्पेशली पॉडकास्ट, वॉडकास्ट, है ना, ऑडियो वीडियो, इनसे रिलेटेड। करेक्ट आंसर जो है वो आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी यानी one four, one two three होने वाला है। आपसे ये बोल रहा है कि it allows interaction with the content, it improves the reusability and coding of the content, it allows content based scalability. तो बिल्कुल सही बात है, जो ऑडियो विजुअल ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी कोडिंग से क्या-क्या बेनिफिट आपको होता है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो आपको बेनिफिशियल रहती है। इसमें क्या गलत होना था, बिल्कुल सही बात है। इंटरैक्टिविटी बढ़ तो रही है, बिल्कुल हो रही है। आप लोगों ने कभी किसी वेबसाइट पे खोल के देखा हो तो वेबसाइट पे, जैसे मान लीजिए आप किसी वेबसाइट पे गए, अब आप कंटेंट को फिल्टर कर रहे हो, अचानक से आप देखते हो राइट हैंड साइड पे कुछ पॉपअप आता है, उस पॉपअप में कोई एक ग्राफिक बना हुआ होता है, कोई आदमी है ना, कोई फीमेल या कुछ भी है, कोई रोबोट, कुछ भी बना हुआ होता है, एक इमोटिकॉन लगा हुआ होता है वहां पर। फिर वो बोलता है hi hi, how can I help you, फिर वो आपसे बातें करता है, है ना। बेसिकली कुल मिला के बात ऐसी कि उन सब चीज़ों से हम उस वेबसाइट पे ज़्यादा समय रह सकते हैं और जो कंटेंट हम ढूंढना चाहते हैं वो ज़्यादा अच्छे से ढूंढ सकते हैं, फिल्टर आउट कर सकते हैं। जैसे इसका सबसे आसान एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, आज ही आप लोग ये करके देखिएगा, किसी भी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी को उठा लो और उस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी का फॉर्म फिल करना आप स्टार्ट करो, तो राइट हैंड साइड पे वो पॉपअप आपको दिखेगा, प्लस आप लोग देखना वहां पर आपकी इंटरएक्टिविटी होगी, आपसे इमीडिएटली वो पूछेगा कि how can we help you, वो सर्विस सेंटर्स जैसे होते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। साथ ही साथ ये सारी चीजों से रीयूजेबिलिटी बढ़ती है क्या? बिल्कुल बढ़ती है, बिल्कुल बढ़ती है रीयूजेबिलिटी, है ना। साथ ही साथ आप कंटेंट को क्या है स्केल कर सकते हो। स्केल मतलब क्या होता है, रिच बना सकते हो अपने कंटेंट को, ठीक है ना, रिच बना सकते हो और ज्यादा एक्सटेंड कर सकते हो। जैसे हमेशा हम लोग बोलते हैं ना कि सबसे अच्छा तरीका क्या है स्टूडेंट को पढ़ाने का, मैम फ्लो चार्ट बना के पढ़ाओ, टेबल बना के पढ़ाओ। बच्चे को क्या रहता है उससे और ज़्यादा उसको समझ में आती है। अब उसी फ्लो चार्ट से रिलेटेड और ज़्यादा इंटरएक्टिविटी मैं क्रिएट कर सकती हूँ, कंटेंट को और ज़्यादा स्केल कर सकती हूँ। स्केल करना इन द सेंस, मैंने एक फ्लो चार्ट बना लिया था, अब उसके अंदर मैं एक और पार्ट ऐड कर सकती हूँ, है ना, और ज़्यादा डिटेल में आपको वो चीज़ बता सकती हूँ, तो और ज़्यादा स्केल आप लोग उसे कर सकते हो, उसकी रीचेबिलिटी और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। बिल्कुल सही, वेरी गुड, रीचेबिलिटी और ज़्यादा हम उसकी बढ़ा सकते हैं, है ना। क्वालिटी को इंक्रीज करना, इसी को हम लोग बोलते हैं स्केलेबिलिटी, है ना, क्वालिटी को और ज़्यादा इंक्रीज करना। तो करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन नंबर फोर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैसे देखिए मैम, ये तो आपने करवा दिया था, हाँ आप देखिए। हाँ बिल्कुल इंडियन यूनिवर्सिटी में भी है, मैं सिर्फ आपको एग्जांपल इसलिए देख रही हूँ कि आप कोई भी यूनिवर्सिटी का देख लो, इंटरनेशनल, उन सब में ही होता ही है, नॉट जस्ट यूनिवर्सिटी, कोई सी भी वेबसाइट आप अच्छी वेबसाइट देखो तो उसमें ये चीज़ होती है आपके लिए। भाई वीडियो को लाइक हो जाना चाहिए गाइस, सभी लोग जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया वीडियो को वो लाइक कर देंगे फटाफट, और वीडियो को शेयर भी तो करना होता है गाइस, ये तो गलत बात हो गई आप लोगों की।
देखो बी आंसर सभी लोगों ने यहाँ पर दिया है। A variable that causes changes to other variable in a non experimental study is what? Exogenous, predictor variable, discrete variable या क्राइटेरियन वेरिएबल। बहुत सारे बच्चे हैं जो ऑप्शन नंबर बी आंसर दे रहे हैं। क्या सही है ऑप्शन नंबर बी? नहीं है, बहुत ही कम, बहुत ही कम। आई थिंक मैंने तो कोई देखा ही नहीं अभी तक तो। लेट मी सी, कोई है क्या? बिल्कुल देसी ट्रैवलर करके कोई है, उन्होंने बिल फिर से सही आंसर दिया है उन्होंने, बहुत ही बढ़िया। करेक्ट आंसर है इसका प्रेडिक्टर वेरिएबल, ठीक है ना। एक नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडी की बात की जा रही है यहाँ पर। एक्सपेरिमेंटल स्टडी में तो बहुत ईजी है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, डिपेंडेंट वेरिएबल है। टाइप्स ऑफ वेरिएबल का वीडियो अभी थोड़े दिनों पहले ही लिया था मैंने, उसके एमसीक्यूज करवाए थे, तो सारे इंटरवेनिंग, कॉन्फाउंडिंग, कंट्रोल सब वेरिएबल पढ़े थे हमने। इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जिसमें मैनिपुलेशन करते हो, डिपेंडेंट वेरिएबल है जिसको आप कंट्रोल करते हो, जिसको स्टडी करते हो, है ना, इसका इफेक्ट। तो ये कॉज है और ये इफेक्ट है, पर ये एक्सपेरिमेंटल स्टडी में होता है। आपसे ये पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा वेरिएबल है जो नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडी के अंदर चेंजेस को कॉज करता है, है ना, variable that causes changes to other variable. तो वो कौन सा वेरिएबल नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडी है, तो ऑब्वियस सी बात है मैम कोई ना कोई प्रेडिक्टर वेरिएबल होगा जो ये काम करेगा। Predictor variable is the correct answer. यहाँ पर डिस्क्रीट क्यों होगा मुझे ये समझ में नहीं आया, वाई डिस्क्रीट? एक्सट्रोनॉशियस तो वैसे भी नहीं हो सकता और क्राइटेरियन वेरिएबल भी नहीं होगा, ये तो कोई सेंस ही नहीं बना रहा है। प्रेडिक्टर वेरिएबल होता है जो क्या करता है, नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडी में प्रिडिक्ट करने को मजबूर करता है। अच्छा एक और चीज मुझे बताइएगा, प्रेडिक्टर वेरिएबल से ही रिलेटेड एक वैलिडिटी भी है जो हमने पढ़ी हुई है, जो प्रिडिक्शन बेस्ड काम करती है। कौन से टाइप की वैलिडिटी होती है जो प्रिडिक्शन बेस्ड एक्यूरेसी को चेक करती है, नॉन एक्सपेरिमेंटल स्टडीज में ही यूज की जाती है? नाम बता सकते हैं मुझे? अब मत बोलना प्रेडिक्टर वैलिडिटी, प्रेडिक्टर वैलिडिटी कुछ भी नहीं होती है। <laughs> एक टाइप की वैलिडिटी हमने पढ़ी है, आपके पास में टाइम है, आराम से सोचो और बताओ मुझे, जब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन 2020 का है, बढ़िया क्वेश्चन था इसलिए मैंने ले लिया है। <clears throat> कौन से टाइप की वैलिडिटी है जो प्रेडिक्शन बेस्ड काम करती है? कन्वर्जेंट है क्या? किसी ने आंसर नहीं दिया है यहाँ पर अभी तक।
एकदम ऐसा लगता है रोबोटिक ऑटो मोड पे चलते हो आप लोग, आपको सिर्फ क्वेश्चन दिखाओ तो आंसर देते हो, कुछ समझने की पता ही नहीं चलता कुछ समझ भी रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं। टेस्ट रीटेस्ट वैलिडिटी होती नहीं है, रिलायबिलिटी होती है। बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया तैयारी चल रही है यहाँ पर। वैलिडिटी वाला वीडियो रिवाइज करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। The content in the style of communication are the predictor variables of an effective teaching. क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही बात है। पेडागॉगी इसी से निकल के आती है। A good and communicative teacher evokes relatively less questions from the student. बिल्कुल ही गलत बात है ये, बिल्कुल ही गलत बात यहाँ पर है ये, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। जितना अच्छा कम्युनिकेटर होगा, जितना अच्छा टीचर होगा, उतनी ज्यादा क्वेश्चंस बच्चे को आएगी, ठीक है, उतना ज्यादा बच्चा जो है वो क्वेश्चन पूछेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सॉफ्टवेयर कॉपीराइट को लेकर करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर बताना था आपको। ये अभी हम लोगों ने जब टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर के एमसीक्यूज करे थे उसमें हम लोगों ने सारे पढ़े थे, कॉपीराइट का सिंबल, कॉपीराइट कौन कौन से, अ, यू नो वेरिएबल्स में होता है, आई मीन कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स में आपका होता है, ये सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी। अब यहाँ पर देखो कह रहा है यूज ऑफ प्रोडक्ट की supplied with original software, sign a licence agreement, use of holograms on the original packaging, या use of dongles to prevent illegal use. Copyright software के अंदर क्या होता है? सबसे पहले तो मुझे ये बताएगा कोई कि कॉपीराइट सॉफ्टवेयर को क्या, क्या बोला जाता है और क्या बोल सकते हैं। क्या फ्रीवेयर कॉपीराइटेड होते हैं? क्या फ्रीवेयर कॉपीराइटेड होते हैं? क्या पब्लिक डोमेन कॉपीराइटेड होते हैं? पहले तो मुझे ये जल्दी से रिवाइज करवा दीजिए, क्या ये कॉपीराइटेड होते हैं, जरा बताएंगे ये?
पब्लिक डोमेन कॉपीराइट में नहीं आते हैं मैम, बिल्कुल ठीक बात। पर फ्रीवेयर आते हैं क्या? फ्री सॉफ्टवेयर कॉपीराइट में आते हैं क्या? बिल्कुल आते हैं, बिल्कुल आते हैं। क्या यूज ऑफ प्रोडक्ट की होता है इसके अंदर? बिल्कुल सही बात है, है ना, बिल्कुल सही बात है, ऐसा होता है। जैसे कि एक बेस्ट एग्जाम्पल है इसका एमएस ऑफिस। फिर आता है कि एक लाइसेंस अग्रीमेंट अपन साइन कर लेते हैं क्या? तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि प्रोडक्ट की एक लाइसेंस की ही होती है। क्या यहाँ पर होलोग्राम्स का यूज होता है ओरिजिनल पैकेजिंग में? बिल्कुल होता है मैम, बिल्कुल होता है, है ना। इस तरीके से यूज किया जा सकता है, या कोई भी ओरिजिनल सॉफ्टवेयर पैकेजिंग का सिंबल होगा जो आपको हमेशा दिखेगा, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी तक तो हुआ नहीं है, but majority of the PDF जो आपको JRFadda पे मिलती होगी वो अपने JRFadda के लोगों के बैकग्राउंड पे ही मिलती होगी। क्यों? क्योंकि वो कॉपीराइटेड है अपना। फिर है कि use of dongles to prevent illegal use, बिल्कुल सही बात है, ये भी किया जाता है, है ना, बिल्कुल ये भी किया जाता है। कोई मुझे मतलब बता सकता है डोंगल का क्या मतलब होता है? What do you mean by dongle? Dongle एक तरीके का हार्डवेयर डिवाइस होता है, बेसिकली एक तरीके का इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जो कॉपीराइट को बचाने के काम में आता है। किसी को आप कॉपी कर लो किसी भी टेक्स्ट को, उसकी प्रोटेक्शन करने के लिए एक हार्डवेयर डिवाइस यूज किया जाता है डोंगल। तो ये भी बिल्कुल सही बात है। हाँ, फ्रीवेयर क्या होता है? कॉपीराइटेड होता है, बिल्कुल ठीक। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या निकल के आएगा? ऑल ऑफ द अबव निकल के आएगा। जितने भी बच्चे जिन्होंने बी आंसर दिया है बिल्कुल ठीक उनका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से ही बोल रहा है इफेक्टिव क्लासरूम कम्युनिकेशन के फैक्टर्स। ठीक है, वैसे तो देखो ये कम्युनिकेशन का सवाल है, पर चलो अब आ गया है तो कर लेते हैं। हाँ, एक वो नेट चलाने वाला भी होता है, बिल्कुल ठीक बात है। नो, डी स्टेटमेंट is बिल्कुल करेक्ट, ठीक है ना, आपका आंसर गलत है। A B C D all are correct. Thirteenth का डी आ रहा है, C D E. Okay, effective classroom communication की बात करी जा रही है, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। इंफॉर्मेशन ओवरलोड नहीं होगा, अनफेमिलियर वर्ड्स का यूज करना भी नहीं होगा, balanced flow of the words हो गया, circular flow of the messages हो गया, mechanism to assess the feedback हो गया, सारे के सारे सही बात है। तो बहुत ईजी सा सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बढ़िया क्वेश्चन है रिसर्च का। एक एक्सपेरिमेंटल स्टडी के अंदर हम रिस्पॉन्स वेरिएबल और किसे बोलते हैं? टाइप्स ऑफ वेरिएबल में इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल के बहुत सारे नाम हैं जो हमने पढ़े हुए हैं। यहाँ पर उसमें से एक आप लोगों से पूछा हुआ है कि रिस्पॉन्स वेरिएबल आप और किसे बोलते हो? नॉमिनल को, ऑर्डिनल को, इंडिपेंडेंट को, डिपेंडेंट को, किसको बोलते हो?
नहीं हर्ष, अभी कोई पेड कोर्स नहीं है, ठीक है, अभी आएगा थोड़े टाइम बाद जब एग्जाम हो जाएगा उसके बाद एक बढ़िया कोर्स बनाएंगे, ठीक है। A variable in an experimental study which is called as a response variable. Response variable किसको बोलते हैं हम? डी, सभी का आंसर डी आ रहा है। क्या हम इस टेस्ट में पास हो गए हैं? बहुत ही बढ़िया बात है, बिल्कुल पास हो गए हैं। अच्छा, रिस्पॉन्स का उल्टा क्या होता है? मतलब अगर डिपेंडेंट को आप रिस्पॉन्स बोल रहे हो तो मेरे लिए जो आपका इंडिपेंडेंट है उसे मैं क्या बोलूंगी? क्या मैं उसे स्टिमुलाई बोलूंगी या स्टिमुलस बोलूंगी? मैम आप स्टिमुलस क्रिएट करते हो और उस स्टिमुलस से एक रिस्पॉन्स आता है। मेरा एक और सवाल है, अगर मैं आप सभी बच्चों से पूछूं कि ट्रीटमेंट वेरिएबल कौन सा है, कौन सा है, इंडिपेंडेंट है कि डिपेंडेंट है? <clears throat> इंडिपेंडेंट है कि डिपेंडेंट है, कौन सा वेरिएबल है? देखो इसी का दूसरा नाम है क्या? ट्रीटमेंट, और इसका दूसरा नाम क्या है? कंट्रोल। ठीक है, नेक्स्ट एक और क्वेश्चन डायरेक्शन का, आइए। वेरी गुड, इंडिपेंडेंट, बहुत ही बढ़िया है ना। अरे वाह, रिसर्च तो आपको बढ़िया आ रही है आजकल, कहाँ से सीखी? नहीं नहीं, डिपेंडेंट नहीं जी, इंडिपेंडेंट होगा। हाँ, मैनिपुलेशन भी होता है, बिल्कुल होता है। चलो, बड़ा मजेदार सा सवाल है, फिर से हम लोग ए पॉइंट से बी पॉइंट, बी पॉइंट से सी पॉइंट, सी से डी, ई, एफ, जी, एच, हर जगह जा रहे हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, जो भी इसको सही करके दिखाएगा उसको पार्टी। आपसे बोल रहा है कि point A is 30 metre to the east of point B, point C is 10 metre south of point A, point D is 15 metres west point C. बहुत ही बढ़िया, एकदम कंसंट्रेशन से करो, एक मिनट आपको मैं दे रही हूँ, जल्दीबाजी में गलत आंसर मत करना।
चलिए गाइस टाइम्स अप। चलिए मेजोरिटी ऑफ द बच्चे जो है वो बी या सी ही आंसर कर रहे हैं। लेट्स सी कि क्या आंसर होने वाला है। इसका अच्छे से डायग्राम बनाते हैं और फिर समझते हैं कि क्या हो रहा था। देखो आपके पास में लिखा है कि पॉइंट ए है जो कि 30 मीटर ईस्ट है पॉइंट बी के। तो मैं पहले किसको बिठाऊंगी? पहले बिठाऊंगी बी को। और हम सब लोग जानते हैं कि सिंबल्स कैसे हम लोग पढ़ते हैं मैम, ईस्ट, साउथ, वेस्ट और नॉर्थ, ये हमारा जो है वो सिंबल होता है। तो अब आपसे ये बोला जा रहा है मैम कि बी के 30 मीटर ईस्ट में कौन बैठा है? 30 मीटर ईस्ट में बैठा है ए। क्या ये सही है? क्या ये बात सही है? बिल्कुल समझ में आ रहा है हम लोगों को ये, राइट। फिर आप लोगों से क्या कह रहा है? फिर आप लोगों से ये कह रहा है 10 मीटर नहीं है, 30 metre to the east of point B सही लिखा है। अब ये कह रहा है आप लोगों से कि जो सी पॉइंट है वो 10 मीटर साउथ है पॉइंट ए के। अब साउथ कौन सा पॉइंट होगा? ये वाला पॉइंट होगा, 10 मीटर है। पॉइंट सी यहाँ पर आ जाएगा आपके कहीं, point C is 10 metre south of point A, point D is 15 metres to the west of point C. ये है भैया पॉइंट सी और इसका वेस्ट यानी कि यहाँ पर कितना, 20, 20 ही लिखा है, नहीं मैम 15 लिखा है, 15 यानी कि आधा। तो यहाँ पर है पॉइंट डी, देखो ये 30 था, ये 15 हो गया, इसका आधा है ये, ठीक है जी। आगे देखिए, आगे आप लोगों से ये बोला जा रहा है पॉइंट सी हो गया, ठीक है हो गया। Point E is exactly in the middle of point D and point F. ये रहा पॉइंट डी और पॉइंट एफ मुझे पता नहीं है कहाँ पर है, पर उसके बिल्कुल एग्जैक्टली बिटवीन में है पॉइंट ई, ठीक है, अभी मुझे पता नहीं है कहाँ पर है। E and F lie in the straight line, E and F जो है वो स्ट्रेट लाइन के अंदर लाई करते हैं, ठीक है, अभी भी मुझे ये तो नहीं पता ना कि कहाँ पर है वो। फिर ये कह रहा है कि the length of D E F is 20 metres and point F is north to the point D. अब मुझे समझ में आ गया, तो डी पॉइंट है, डी के नॉर्थ में कौन है? पॉइंट एफ है। ध्यान से देखिएगा, point F is to the north of point D.
ये डी है और पॉइंट एफ जो है वो यहाँ पर कहीं पर है, नॉर्थ में है। लेंथ जो है वो डी, ई और एफ की। अब क्योंकि क्या है बोल रहा है कि जो ई है और एफ है वो स्ट्रेट लाइन में आ रहे हैं और डी जो है वो एग्जैक्टली बीच में आ रहा है। तो यहाँ पर बात ऐसी है कि ये जो है ये 10 मीटर है, है ना, तो ये भी 10 ही मीटर था मैम। तो यहाँ पर कहीं पर क्या है, यहाँ पर कहीं पर आपका लाई कर रहा होगा पॉइंट एफ, ठीक है। पॉइंट बी को यहाँ बनाते हैं कहीं पर, ये पॉइंट एफ लाई कर रहा है, ठीक है ना। और यहाँ पर जो है वो पॉइंट ई है और इसका जो टोटल है वो कितना है, 20 मीटर्स है। अब बन गया मेरा डायग्राम, क्या आप सही बन रहा है मेरा डायग्राम? बिल्कुल सही बन रहा है। Point G is 15 metre to the point F का east. Point G, point F लीजिए और उसके ईस्ट में जाना है, यानी कि उसके राइट में जाना है। कितना जाना है? 15 ही जाना है, यानी कि यहीं पर कहीं होगा कौन, जी। आगे जी और ए पॉइंट कितना दूर है एक दूसरे से, ये बताना था जी। अब बताइए, मेरा ये डायग्राम बन रहा है, आप लोग बताइए क्या बन रहा है आप लोगों का। Point A is exactly in the middle of point D. ओ हो हो मैम एक गलती हो गई आपसे, क्या गलती हो गई? ये इधर नहीं आएगा, ये इधर आएगा ई, ठीक है, और यहाँ पर 10 मीटर दूर आएगा एफ, तो ये 10 और ये भी 10 और ये जो टोटल है ये 20 हो जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा देख लेना भैया, यहाँ पर एक लाइन अपन ने मिस कर दी थी। और आपसे ये बोल रहा है कि ईस्ट, तो इसके ईस्ट में जी और वो 15 है, तो आपसे ये पूछ रहा है कि ये कितना दूर है एक दूसरे से। ये वाला डायग्राम बिल्कुल ठीक बना है। बीच में अगर आप देखो ना तो अपन ने एक लाइन मिस कर दी थी, हाँ डी ई एफ वाली, तो जो ई है मैम वो बीच में आ रहा है, लाइक डी ई और एफ लिखा था, ठीक है, ये देखो। तो करेक्ट आंसर क्या होने वाला है इस केस में? अब तो इजी है, अब तो बस सीधा सीधा बताना है। अब तो इजी इजी बताना था कि पॉइंट जी और पॉइंट ए के बीच में कितना डिस्टेंस है। मैम 10 मीटर का डिस्टेंस है। अब 10 मीटर कौन सा बताना है, in which direction point G is from point A. Point G from point A, गलती नहीं करनी है क्योंकि 10 तो दो बार लिखा हुआ है, पर मैम ये किस तरफ देख रहा है, ऊपर की तरफ देख रहा है, यानी कि कहां पर होगा, नॉर्थ में होगा। कहां होगा, नॉर्थ में होगा। डी नहीं आएगा आंसर, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आएगा, ठीक है। तो कॉन्सेंट्रेशन से ये क्वेश्चन हमें करना था, नहीं तो आ, हो सकता था कि एक लाइन जैसे बीच में मिस हो गई ना, एक लाइन मिस होते ही पूरा का पूरे क्वेश्चन का मतलब ही बदल जाएगा। सो देयरफॉर करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर हाँ, कभी-कभी हम क्या करते हैं ना जल्दीबाजी के अंदर, क्योंकि हमने ये तो निकाल ही लिया, अब हम लोग क्या निकालते हैं, जी नई लोकेशन कहाँ पर है, अच्छा ए, ए तो नीचे की तरफ है तो साउथ लगा के आ जाते हैं। अगर गलती से ऑप्शन आया कि 10 मीटर और साउथ, मुझे ऐसा लगता है ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। और nta ऐसा करता है, nta जो है ना वो एग्जाम में ऐसा करता है, तो इस चीज से बचना है हमको। तो बचेंगे कैसे, पहले देखो किसका किससे डायरेक्शन पूछा है। तो पूछा है कि एक से अगर डायरेक्शन में देखूं जी को तो कहाँ है, तो मैम ऊपर की तरफ है, यानी कि करेक्ट आंसर में नॉर्थ आएगा। ठीक है, वैसे तो यहाँ पर देखो ईस्ट था, ये तो हो ही नहीं सकता था, बट स्टिल होपफुली आप समझ गए हो। ठीक है, एक चीज जो यहाँ पर मस्ट है इस क्वेश्चन में वो क्या है, रीडिंग कॉन्सेंट्रेशन। एक चीज जो मुझे लगता है ज्यादातर हमारी सिली मिस्टेक्स करवाता है वो है आपका रीडिंग कॉन्सेंट्रेशन, वो नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ब्लड रिलेशन का। बहुत ही बढ़िया मजेदार सवाल, <clears throat> मजेदार सवाल। आप देखते हैं कौन इसको सही करके दिखाता है। तो जिन्होंने भी पिछला क्वेश्चन सही किया था बहुत ही बढ़िया, वेल डन। 10 निकालना वाज not difficult. हाँ बिल्कुल प्रियंका, सिटिंग अरेंजमेंट आपके एग्जाम में आता है, बिल्कुल आता है, है ना, अपन ने पढ़ा हुआ है, जितने भी बच्चे लास्ट बैच में थे हमने तो पढ़ा है, सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ा है, पजल पढ़ा है। ठीक है, कैलेंडर की क्लास भी होगी एक आपकी, कैलेंडर और क्लॉक, वो भी आते हैं एग्जाम में। B is father of Q, B has only 2 childrens, Q is brother of R, R is the daughter of P, A is the granddaughter of P, S is father of A. S और क्यू कैसे रिलेटेड है ये बताना है। अब देखो चाहो ना ये क्वेश्चन आप दो तरीके से कर सकते हो। पहला तरीका, पहला तरीका बड़ा आसान है। आप क्या करो, अपने आप पे मान लो और मान मान के कर लो, अपने ही घर परिवार में क्वेश्चन सॉल्व कर लो। पर मेरे को ऐसा लगता है कि समझाने में ज़्यादा आसान होता है कि जब मैं डायग्राम बना के आपको समझा दूँ, वो ज़्यादा आसान लगेगा आपको। कैसे? कह रहा है कि बी फादर है क्यू के, <clears throat> generation वाला डायग्राम बना दूं, चलो बना देते हैं, ठीक है ना। बी जो है वो फादर है क्यू के, बी फादर है किसके, क्यू के। तो जनरेशन ऊपर आ गई, एक जनरेशन नीचे आ गई। B has only 2 children, तो भैया ऑब्वियस ही बात है कि जो क्यू है उसका कोई ना कोई सिबलिंग होगा। आगे आपसे ये कहा जा रहा है कि Q is brother of R. Question देखो बड़ा मजेदार है। क्यू जो है वो ब्रदर है आर का, तो आर यहाँ आ गया और क्यू के आगे प्लस लग गया। ब्रदर से मुझे ये भी पता लग गया और दूसरी गेम भी पता लग गई। आगे ये कह रहा है कि R is daughter of P, R is daughter of P. Obvious ही बात है, इसकी वाइफ होगी पी, उसकी ये डॉटर है, दोनों का जेंडर यहाँ पर भी क्लियर हो गया। आगे कह रहा है कि A is grand daughter of P, grand daughter of P, A. Now S is father of A and how is S related to Q, ये आपको बताना है। ऑब्वियस ही बात है, इसके फादर है तो ऑब्वियसली ये क्यू तो हो नहीं सकता, इनकी किसी से शादी हुई होगी एस से, उन्हीं का ये संतान है जी। अब आपसे ये पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है एग्जाम में? पूछा ये जा रहा है how is S related to Q. हाँ जी, क्या आंसर आएगा? How is S related to Q? जीजा जी, जीजा जी बोलते हैं, हाँ जीजा जी, जीजू हो गए ये, जीजू जीजू फोटो खींचो जीजू, तो ये जीजू जी हो गए। और एस कैसे रिलेटेड है? जीजू जी, जीजू तो ऑप्शन में नहीं है, बहनों ही भी वही होता है, तो ब्रदर इन लॉ लगा दें क्या हम? डी आंसर आ जाएगा क्या? सबका डी आ रहा है क्या? ऐसे कैसे है ना? तो क्या आंसर आ जाएगा? जीजू जी आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन, चलिए सॉल्व करते हैं। अच्छा ये हो गया ना, ये हो गया है गाइस, नहीं ये क्वेश्चन हो गया था, ओके नहीं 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 अलग क्वेश्चन है ये। अ, अभिषेक का क्या रिलेशन है तेजी से, ये पूछा जा रहा है। I think diagram वही बनेगा <clears throat> है ना, डायग्राम इसका वही बनेगा क्योंकि ये वो सेम ही कहानी चल रही है इनकी। आपसे ये पूछा जा रहा है कि अभिषेक जो है वो कैसे रिलेटेड है, इस बार बस क्वेश्चन चेंज हो गया है, है ना। क्वेश्चन ये कह रहा है कि अभिषेक कैसे रिलेटेड है किससे, तेजी से। तो कैसे रिलेटेड थे अभिषेक? अगर आपको डायग्राम याद है तो अभिषेक कैसे रिलेटेड थे तेजी से? भाई ग्रैंड सन कैसे रिलेटेड थे मैम? ग्रैंड सन था। डायग्राम सेम ही बनेगा जो अपन ने अभी बनाया था, बस पूछा हुआ है कि क्या था। तो तेजी के ग्रैंड सन थे अभिषेक, डायग्राम पीछे देख सकते हो आप। नन नहीं होगा, नन क्यों होगा, वाई नन? ये देखो ना, ये रहा डायग्राम गिवन है, ये लो, तेजी ग्रैंडसन, नन क्यों होगा?
नहीं नहीं, नन नहीं होगा। क्यों वाई नन? ग्रैंडसन है ना, कुछ भी करते हो आप लोग यार। Next, a variable that is always manipulated, इसके लिए मैं बिल्कुल टाइम नहीं दूंगी आपको, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। चलिए जी, डी ऑप्शन यहाँ पर सभी लोग चूज कर रहे हैं, यानी कि ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शन यहाँ पर चूज करके आंसर बता रहे हो आप। Wiki pages can be locked by the moderators to prevent vandalism. Vandalism क्या होता है? What do you mean by vandalism? अरे वैंडलिज्म होता है ना, जैसे अभी चल ही रहा है, काइंड ऑफ अ वैंडलिज्म चल रहा है, चीज़ों को डिस्ट्रक्ट कर देना, तोड़ मरोड़ के आपके सामने पेश करना, पब्लिकली पब्लिक एसेट्स को के ऊपर you know खराब कर देना। अरे जैसे आप लोगों ने देखा होगा बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स है ना, उन पे जाके लिख देते हैं डैश लव डैश, ऐसा हार्ट बना के, तीर बना के, है ना, बिल्कुल सही। ताजमहल में अपना नाम लिख के आ जाते हैं कि हम ही मुमताज हैं और हम ही शाहजहाँ हैं। तो वो सब चीज़ें क्या है, वैंडलिज्म का एक पार्ट हो सकती है, ठीक है ना। तो क्या ये बात सही है? Then पूछ रहा है every change that is made to a wiki page is logged and can be viewed in the history list. अच्छा जी, तो विकी पेजेस के अंदर कोई भी जो आपकी चेंजेस है उसको हम लॉग कर सकते हैं। लॉग मतलब वो लॉग्ड है, ये लॉग है। लॉग मतलब जैसे कॉन्टेक्ट लॉग होता है ना, आप लोग एक जगह क्या कर सकते हो, रजिस्टर कर सकते हो इन सब चीज़ों को, है ना, और उनको हिस्ट्री लिस्ट में जाके देख भी सकते हैं। Wiki is design to allow people to collaborate easily. Wiki का काम ये है क्या कि लोगों को इजीली कोलैबोरेट किया जा सके, ये क्या इसका ये काम है? तो देखो बहुत ही आसान सा सवाल है और आप सब में से मेजोरिटी ऑफ बच्चों ने सही आंसर भी दिया है कि डी इसका मैम सही आंसर होगा, सारी की सारी बातें सही है। अगला सवाल देखिए, देखते हैं, आपसे बोला जा रहा है करेक्ट ऑर्डर में बताना है, स्मॉलेस्ट लास्ट में आएगा और लार्जेस्ट सबसे पहले आएगा in terms of storage capacity. तो स्टोरेज कैपेसिटी के तौर पर आपको बताना है कौन सा पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा, ठीक है ना। सबसे बड़े से सबसे छोटे स्थान पर रखा जाना है मेमोरी के आधार पर, कितना डेटा ये रख सकते हैं। तो एक है कैश, एक है रैम, एक है हार्ड डिस्क और एक है पंजी है पंजीकरण करवाना क्या होता है, रजिस्टर्स। अच्छा ये रजिस्टर हिंदी में रजिस्टर लिखा जाना चाहिए, पंजीकरण लिखा दिया जो, नहीं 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 इंग्लिश ही पढ़ लो भैया, आईसीटी में गड़बड़ हो जाएगी नहीं तो। तो कैश है, रजिस्टर आपके रैम है, हार्ड डिस्क है और रजिस्टर्स है। तो सभी लोग जानते हो रजिस्टर की मेमोरी मैम सबसे छोटी होती है, उसके बाद में कैश आता है, उसके बाद में रैम आता है और उसके बाद में हार्ड डिस्क आता है। कहाँ से है ये सवाल मैम? ये सवाल है मेमोरी हायरार्की से, और ये वीडियो हमने देखा है आईसीटी क्रैश कोर्स में भी बनाया है। बहुत सारे बच्चों का डिमांड आ रहा है ओएसआई मॉडल को लेकर, तो उसके लिए भी बहुत जल्दी एक वीडियो बना दिया जाएगा, टेंशन नहीं लेनी है। तो रजिस्टर, कैश यानी कि डी ए बी और सी, तो डी ए बी और सी यानी कि ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। अरे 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 रुको, उल्टा बताना है, उल्टा बताना है। देखो मैंने क्या बताया, डी ए सी बी, उल्टा बताना था ना, सबसे बड़े से सबसे छोटा बनाना है। तो हार्ड डिस्क सबसे बड़ा, रैम उससे छोटा, देन आपको बताना है आपका कैश मेमोरी और फिर रजिस्टर, ये आंसर आएगा। ठीक है, हमने बताया तो सही है पर मैम उल्टी तरफ से बता दिया। तो रजिस्टर्स, फिर कैश, फिर रैम, फिर हार्ड डिस्क, तो इस तरीके से लिखना है। अगला सवाल देखो सीपीयू के साथ में। तो रजिस्टर मेमोरी का सबसे इंपॉर्टेंट काम ये है, जो इंटरमीडिएट डेटाज हैं, जो fast speed temporary storage location की जैसा काम करता है, वो होते हैं रजिस्टर्स। बहुत छोटे होते हैं साइज में, तो इसलिए बहुत जल्दी से डेटा ट्रांसफर कर लेते हैं। एकदम सीपीयू के ऊपर ही बैठे हैं ये, है ना। तो अगर मुझे कोई टेम्पररी डेटा रखना है, मान लो दो नंबर को ऐड कर रहे थे, कैरी आया, तो कैरी कहाँ रखे, रजिस्टर में रख लो, है ना, या फ्लैग वैल्यू में रख लेते हैं हम। तो इसलिए रजिस्टर्स यूज आते हैं। हाई स्पीड होते हैं, पैसा भी ज्यादा लगता है इनके अंदर। अरे रजिस्टर, कैश, रैम और हार्ड डिस्क ड्राइव, ये बोल रही हूं। कैश बड़ा नहीं होता, रैम बड़ा होता है। चलो भाई अगला सवाल देखिए। The largest decimal number that can be represented using a 7 bit binary is 128. Minimum number of bits required to store it to store largest two digit decimal number is 7. आपको बताना है इसमें से कौन सी बात सही है। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मुझे बोला गया है 7 डिजिट का, 1 2 3 4 5 6 और 7। बचपन में प्रोबेबिलिटी में पढ़ते थे ये चीजें। अब 7 है और आपको बोल रहा है कि सबसे बड़ा नंबर बताओ जो हम लोग लिख सकते हैं, है ना। The largest decimal number that can be represented using a 7 bit binary, क्या वो 128 आता है? Is it 128? देखो लार्जेस्ट नंबर अगर निकालना है और वो भी बाइनरी का, वो भी 7 बिट को यूज करके, तो आपको पता है बाइनरी में मैम या तो हम 0 लिखते हैं या हम 1 लिखते हैं। तो अगर लार्जेस्ट बनाना है तो सब जगह 1 करो एक बारी के लिए, सब जगह 1 करके देखो। आपको पता है ये 2 की पावर 0 है, ये 2 की पावर 1 है, ये 2 की पावर 2 है, ये 2 की पावर 3 है, ये 2 की पावर 4 है, ये 2 की पावर 5 है और ये 2 की पावर 6 है। लार्जेस्ट बता रही हूँ ना, 2 की पावर 6 कितना होता है? 64। अब सब जगह 1 है तो सारे लेने पड़ेंगे। ये कितना है? 32, ये कितना है? 16, ये कितना है? 8, ये कितना है? 4, ये कितना है? 2, ये कितना है? 1, है ना। सारे ले लिए, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, सारे आएंगे सारे। अब आप इनको ऐड करो तो ऐड करने पर आपको क्या मिलने वाला है? देखो 64 और आप लोगों का 6 कर लो 70, 70 प्लस 10 करोगे 80, 80 प्लस 3 करोगे तो कितना आएगा आप लोगों के पास में? 110, 110 और साथ में 2 है तो 112 आ जाएगा। 112 के अंदर 3 और ऐड करोगे 115 आ जाएगा। और इसके अलावा फिर आप लोग इस 10 को ऐड करोगे तो टोटल आपके पास में आ जाएगा 127। आ गया क्या?
कितना आ जाएगा? गया मैम क्वेश्चन में तो क्या रहा है कि 128 लिख सकते हैं हम लोग, 0 से 127, टोटल 128 नंबर्स लिख लिए हैं, बट 0 से 127, तो ये बात तो गलत हो जाती है। प्रूव करके दिखा दिया ये आपके सामने। नेक्स्ट देखो, minimum number of bits required to store the largest two digit decimal number is 7। अब बताइए, क्या जो हमने अभी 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 जो हम लोगों ने डिस्कशन किया उससे ये पता लग गया कि minimum number of bits required to store the largest two digit decimal number, largest two digit decimal number क्या होता है? 99 होता है। और 99 को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या मुझे 7 बिट्स रिक्वायर्ड है? अभी अभी आपके सामने प्रूव किया है। बिल्कुल मैम, आप 64 तक आपके पास में वैल्यूज है, तो 99 शो करना है तो 99 में से 64 माइनस करो तो कितना आएगा मैम? 5 और 3 आ जाएगा। अब 35 के लिए मैम फिर से 32 भी ले लेंगे तो माइनस करोगे 32 तो कितना बचेगा? 3। यानी कि मैम यहाँ पर 1 लगा देंगे, कलर चेंज करके लिख देती हूँ, यहाँ पर 1 लगा दो, यहाँ पर 1 लगा दो, ठीक है ना, यहाँ पर 0, यहाँ पर 0, यहाँ पर 0, यहाँ पर 1 और यहाँ पर 1, बन गया 99। तो बिल्कुल मैम सही बात बोल रहे हैं, 7 डिजिट से या 7 बिट से हम लोग 99 यानी largest 2 digit number in decimal को शो कर सकते हैं, क्योंकि 100 से तो मैम 3 डिजिट हो जाता है। इस तरीके के सवाल आपके एग्जाम में काफी ज्यादा बनेंगे क्योंकि ये कॉमन सेंस ओरिएंटेड सवाल हैं, ठीक है ना, कॉमन सेंस अरे ओरिएंटेड सवाल है। तो करेक्ट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, with respect to computer virus which one of the following statement is true? कौन सा स्टेटमेंट है जो यहाँ पर ट्रू है? It is a kind of physical impurity which, uh, when present in a CPU causes it to malfunction. Physical impurity, it is a computer program that infects a computer and thereby sends unsolicited bulk messages. It is a computer program which copies itself to infect a computer without the permission and the knowledge of the user, या concern के बिना फैलता है। It is an accumulation of dust on the hard disk causing it to malfunction. देख रहे हो आप, क्या मजाक वाला ऑप्शन है, nta मजाक ही किए जा रहा है कब से। चलिए भाई हिंदी वाले भी पढ़ लीजिए एक बार। कंप्यूटर वायरस के संबंध में कौन से से सही स्टेटमेंट यहाँ पर लिखे हुए हैं। अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने एक वीडियो बनाया था साइबर क्राइम से रिलेटेड, वो वीडियो था, उसमें आपको ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी समझा दी थी, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। कंप्यूटर वायरस, वायरस होता क्या है? Vital information and resources under siege, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं सबसे पहली बात तो, और साथ ही साथ पैरासाइट होते हैं। जिस प्रोग्राम पे रिसाइड करते हैं, जैसे ही उस प्रोग्राम को आप रन करते हो तो ये बन जाते हैं डॉट ई एक्स ई फाइल्स, और इसके बाद में क्या हो जाता है, तबाही ये मचा देते हैं।
टाइप्स ऑफ वायरस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के एग्जाम में। सुबह सेवन ए एम वाली सीरीज के अंदर सारे टाइप्स ऑफ वायरसेस भी मैं डिस्कस करूंगी एक एक करके, ठीक है ना। तो ये वीडियोस को आप फॉलो कर लेना, आईज ऑन द प्राइज। आज मैंने हैस्टी जनरलाइजेशन का वीडियो डाला है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लेना, ठीक है। वायरस की जैसा ही वॉर्म्स भी होता है, write once read many times. Worm भी सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं पर पैरासाइट नहीं होते, उनको किसी की जरूरत नहीं होती है, इसीलिए वो वायरस से ज्यादा डेंजरस होते हैं। नेक्स्ट देखिए, आपसे बोला जा रहा है डब्ल्यू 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 के बारे में कौन सा करेक्ट है। Web server is a software used to access and view content on the W W W. Web server is a software used to access, अच्छा अच्छा, web browser is a computer system that makes files available on W W W. अच्छा, टिम बर्नर्स ली जो थे उन्होंने डब्ल्यू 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 को क्रिएट किया था। मोज़ेक जो था वो first widely used web browser था। तो कौन सा स्टेटमेंट है जो इसमें से सही है? सही बताना है ना, या कौन कौन से स्टेटमेंट्स है जो यहाँ पर सही है ये आपको बताना है। कौन कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। बहुत ही आसान है ये सवाल, अगर आप लोगों ने थोड़ा बहुत भी मेहनत करी है आईसीटी में तो आपको पता होगा कि मैम ये वेब सर्वर और वेब ब्राउजर उल्टे लिखे हैं। देखो ये कौन है? वेब ब्राउजर, ठीक है ना, और ये कौन है? Web server. सर्वर का काम है रिक्वेस्ट को फुलफिल करना, वेब ब्राउजर का नाम है क्या या काम है क्या? एक्सेस करने के लिए परमिशन लेने वाला व्यक्ति। तो ये का, इसका काम क्या है? इसका काम है मैम कि ये रिक्वेस्ट डालता है। ये एक ऐसा एप्लीकेशन प्रोग्राम है जो क्लाइंट मशीन पे रिसाइड कर रहा है, जो क्या काम करता है? इंटरनेट का एक्सेस आपको देता है, डब्ल्यू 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 का एक्सेस आपको देता है। और वेब सर्वर है क्या मैम? जिसपे बहुत सारी वेबसाइट्स हैं या एक वेबसाइट है, वो क्या कर रही है? बहुत सारे वेब पेजेस लेके बैठी है, डेटा देने का काम इसका है। तो उल्टा लिखा है ना। Tim Berners Lee sir father of W W W माने जाते हैं, बिल्कुल ठीक है। मोज़ेक पहला वाइडली यूज्ड वेब ब्राउजर था क्या? पहला वाइडली यूज्ड वेब ब्राउजर था क्या? हाँ मैम बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा वाइडली यूज्ड लिखा है, वैसे अगर पूछूं तो कि बना कौन सा था सबसे पहले, तो उसका क्या आंसर दोगे? यहां तो आंसर समझ में आ गया ना आपको क्या है आंसर, यहां पर होगा सी एंड डी, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर टू।
वेब ब्राउजर पूछा है Alka ji and Kavita ji, web browser पूछा है, नेक्सस नहीं होगा, नेटस्केप होगा। हाँ गुड, नेटस्केप होगा। चलो भाई, half duplex and full duplex की बातें चल रही है ये आप लोगों की, half duplex and full duplex की। याद है कि आईसीटी के क्रैश कोर्स में समझाया था, आपके पास में तीन ट्रांसमिशन मीडियम्स होते हैं। एक होता है आप लोगों का, देखो आदान प्रदान याद है क्या सभी लोगों को, ठीक है ना, वही यहाँ पर हम सीख रहे हैं। ये कौन है? पपलू। ये कौन है? चपलू। ये भी पपलू, ये भी चपलू, ये भी पपलू, ये भी चपलू। पपलू ने चपलू को मैसेज दिया, बस खत्म, कॉन्वर्सेशन खत्म। चपलू कोई रिप्लाई नहीं कर सकता, ठीक है ना। जैसे कि रिमोट और टीवी, रिमोट से टीवी का चैनल चेंज कर दिया, टीवी रिमोट का बटन चेंज नहीं कर सकता, ये नहीं होगा, हम नहीं खेल रहे हैं। तो ये क्या है? ये है हाफ डुप्लेक्स, सॉरी ये क्या है? सिंपलेक्स। क्या है जी? सिंपलेक्स। और एक होते हैं डुप्लेक्स। डुप्लेक्स जिसमें दोनों काम कर सकते हैं एक साथ, भैया दोनों काम कर रहे हैं, मतलब अब ये है टाइम रात के नौ बजे और ये है टाइम रात के दस बजे। पपलू ने बोला हाय और चपलू ने भी बोला hello, how are you, nice to meet you, ये सब कुछ बोला, बट गलत टाइम पे, मतलब अ, अलग टाइम पे, गलत नहीं, रात को दस बजे कौन सा गलत टाइम होता है भाई, अलग टाइम पे बोला, सेम टाइम पे नहीं बोला। तो ये है हाफ डुप्लेक्स। डुप्लेक्स है क्योंकि दो लोग बात कर रहे हैं, दोनों जो है वो सेंड कर सकते हैं। जैसे कि वॉकी टॉकी, एग्जाम्पल बहुत फेमस है इसका, वॉकी टॉकी। वॉकी टॉकी होता है ना आर्मी में, पुलिस वाले ये लोग यूज करते हैं। तो वो ऐसा कि हेलो कैसे हो आप, ओवर, फिर वो बोलता है मैं बहुत बढ़िया हूँ, ओवर एंड आउट, ठीक है। आपको दिखाऊंगी मैं, मैंने ऑर्डर किया हुआ है, आने वाला है, मेरे को बहुत पसंद है वो, ऐसे टाइम पास के लिए मंगाया मैंने वो। एनीवेज, तो वो क्या कहलाता है आपका हाफ ड्यूप्लेक्स। और अगर इसने बोला नौ बजे तो इसने भी नौ बजे ही रिप्लाई कर दिया कि hi hello how are you how do you do. अगर ये इसने तुरंत रिप्लाई कर दिया, ये वो लोग हैं जो ऑनलाइन ही बैठे रहते हैं कि बस कोई करे तो सही हेलो मैसेज, है ना, रिप्लाई कर देते हैं। ये वो लोग हैं जो ऐसा टाइम नहीं है भैया, फिर बाद में रिप्लाई करते हैं, है ना। ये वो लोग हैं जिनको जबरदस्ती फोन कॉल पे लाया जाता है। ये वो लोग हैं जो बैठे ही रहते हैं कि कोई करे तो सही, ठीक है जी। तो ये जो है ये होता है आपका फुल डुप्लेक्स। अब जल्दी से मुझे एग्जाम्पल लिखकर बताएंगे सभी लोग फुल डुप्लेक्स का और हाफ का तो मैंने बता दिया, फुल का बताओ। सिंप्लेक्स जो होता है वो टू वे होता है क्या? गलत बात, अभी तो समझा था। Half duplex transmission both direction में होता है, सेम टाइम पे नहीं होता है, सही बात। फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन जो है वो बोथ डायरेक्शन में होता है साइमल्टेनियसली, सही बात। Serial data transmission is when data is sent 8 bit at time over a single wire. Parallel data is when 1 bit of the data is sent over a single wire. अच्छा जी, अब सीरियल भी आ गया और पैरेलल भी आ गया। देखो सीरियल मतलब होता है लाइन में सीक्वेंशियल, और पैरेलल मतलब होता है एक साथ सारे, एक साथ ही सारे भेज देना, एक साथ ही सारे भेज देना। ये क्या होता है आप लोगों का? ये होता है आप लोगों का पैरेलल। तो यहाँ पर अगर मैं बात बोलूं तो क्या ये बातें सही लिखी गई हैं? भैया देख लो आप अपने हिसाब से, ठीक है। समझ में आ गया क्या सभी को? गलत है, उल्टी लिखी हुई है। सीरियल का मतलब ऐसा नहीं है, सीरियल का मतलब तो एक एक करके डेटा जाना, पैरेलल का मतलब सबको एक साथ भेज देना।
तो ये पाई चार्ट है जो हम सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखो सर्कल ग्राफ दिया हुआ है आपको, ठीक है, और यहाँ पे स्पेंडिंग्स हैं कंट्री की वेरियस स्पोर्ट्स पे during a particular year. Study the graph carefully and answer the question given below it. आपको ये पाई चार्ट को स्टडी करना और आंसर देने हैं। यहाँ पे हमारे पास है क्या, यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट सेवन पॉइंट्स दिए हुए हैं, अलग-अलग स्पोर्ट्स हैं, ठीक है, गेम्स एंड स्पोर्ट्स हैं, और हमारे पास एक अदर्स वाला कॉलम है, इसमें बाकी सारे स्पोर्ट्स हैं। छह स्पोर्ट्स आपको दे रखे हैं, बाकी एक अदर्स में डाल रखे हैं। तो यहाँ पे ये जो सर्कल है, पूरा सर्कल जो होता है, जब भी हम पाई चार्ट की बात करते हैं, सर्कल में हमारे पास क्या होता है, सर्कल में we have 360 degree is equals to 100%, ठीक है। जो भी हमारा टोटल होता है ना सर्कल में, वो 360 डिग्री के बराबर होता है, क्योंकि सर्कल में जो एरिया होता है हमारे पास, यहाँ पे हम उसको डिग्रीज में जो है मेजर करते हैं प्रोजेक्शंस को। तो यहाँ पे आपके पास अलग अलग यहाँ पे दिया हुआ है, 50 है, 81 है, 63 है, 36 है, 45 है, 54 है और इक्कीस, 31 है। आप इसको जोड़ोगे तो आपके पास आ जाएगा टोटल 360। और अगर परसेंटेज की बात करें तो ये कितना है, परसेंटेज में है ये 100%। अब वन बाय वन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, क्वेश्चन में बोला जा रहा है कितना प्रतिशत टोटल स्पेंडिंग जो है वो स्पेंड किया गया है टेनिस पे। अब टेनिस पे हमारे को पता है कि भाई टोटल 360 में से हम 45 अमाउंट जो है वो 45 खर्च कर रहे हैं, 360 में से 45 खर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे परसेंटेज में हमें इस चीज को फिगर आउट करना है, तो कैसे करेंगे मैम? परसेंटेज में जो हमारा टोटल होता है वो होता है 100। तो अब इस 100 परसेंटेज का इतना प्रोपोर्शन है ना जो 360 का इतना, तो ये मेरे को परसेंटेज में निकालना है। तो कोई भी वैल्यू को आपको परसेंटेज में निकालना होता है तो आप क्या करेंगे, जितना प्रोपोर्शन आपके पास है आउट ऑफ टोटल कितना है और मल्टीप्लाई करना है 100 से, मल्टीप्लाई करना है 100 से, सॉल्व करो आपके पास आंसर आ जाएगा। 9 के टेबल पे 5 पे जाएगा, ये जाएगा 4 पे, इसको आप सॉल्व करोगे 2.5, 5 इंटू 2.5 इज 12.5, तो 12.5% आपका आंसर यहाँ पे निकल के आ जाएगा। हमारे पास यहाँ पे क्या चीज थी, हमारे पास यहाँ पे था कि टोटल आप कितना खर्चा कर रहे हो। टोटल मेरे लिए क्या है, मेरे लिए 100% है अगर परसेंटेज में बात हो रही है। सर्कल में अगर मैं टोटल देखूं तो टोटल 360 है, तो ये 45 है किसका, 360 का, क्योंकि ये डिग्रीज में हमें आंसर दे रखा है। तो ये 45 था 360 का, मुझे निकालना है परसेंटेज में यानी कि 100 में, सॉल्व कर लेंगे 12.5% आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे मेरे पास कोई वैल्यू नहीं दे रखी कि कितना खर्चा हुआ है, दिया क्या कोई वैल्यू, कोई वैल्यू नहीं है खर्चे की, पर यहाँ पे हम परसेंटेज में निकालना चाहते हैं वो हम निकाल सकते हैं, क्योंकि परसेंटेज क्या है, एक रिलेटिव टर्म है। तो जो आपको वैल्यू दी गई है, जो प्रोपोर्शन दिया गया है, उसको 100 से कंपेयर करके आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो next question, how much percent more, अब यहाँ पे डिफरेंस पूछ रहा है, आपने हॉकी पे जो खर्चा किया है वो गोल्फ से कितना ज्यादा है, हॉकी पे जो खर्चा किया है वो गोल्फ से कितना ज्यादा है। तो यहाँ पे डिफरेंस लेना है पर परसेंटेज में निकालना आंसर।
तो हमें ये देखना होता है किससे कंपेयर करना है। कंपेयर करना है गोल्फ से। गोल्फ में कितना है? 36। कितना लेना है हमें यहाँ पे, हमें यहाँ पे देखना है कितना है, पर डिफरेंस 63 और 36 का डिफरेंस कितना है। 13 में से 6 जाएंगे 7 बचेगा, 5 में से 3 जाएंगे 2, 27। तो यहाँ पे आपको इसको निकालना है कितनी है ये वैल्यू, क्योंकि ये जो 63% है ये भी सेम 360 का है, ये जो 36 है ये भी सेम 360 का है, तो ये वैल्यू सेम ही बेस के है ना, तो बेस लेने की जरूरत नहीं है। जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने यहाँ पे 360 लिया था, पर यहाँ पे वो 360 से 360 कैंसिल हो जाएगा। कैसे? 27 by 360 divided by 36 by 360, तो ये कैंसिल हो जाएंगे ना, इसीलिए डायरेक्टली यही ले लो। जब भी आपका बेस कॉमन होता है और आपको परसेंटेज में निकालना है तो बेस को आप स्किप कर सकते हो, ये हमारा एक शॉर्टकट होता है, ठीक है, ये हमारी एक ट्रिक है। तो यहाँ पे आप इसको सॉल्व करोगे, आपके पास आ जाएगा 3 के टेबल पे 12 पे जाएगा, ये जाएगा 9 पे, फिर 3 पे जाएगा और ये जाएगा 4 पे, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास 3 बाई फोर आ गया। 3 बाई फोर का मतलब मैम सीधा सीधा 75%। 3 बाई फोर कितना होता है? 75%। तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी, 75% यहाँ पे करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा। दो क्वेश्चन हमने किए, दोनों कितने बिल्कुल इजी तरीके से यहाँ पे हो जा रहे हैं। तो पाई चार्ट वाली डीआई जो होती है ना वो बहुत इजी है, जो आपके लिए पूछी जाती है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अच्छा है क्योंकि यहाँ पे आपको दिया है कि अगर टोटल खर्चा जो हुआ है वो कितना है, 1 करोड़ 80 लाख। तो बताओ बास्केटबॉल पे <clears throat> जो खर्चा है वो टेनिस से कितना ज्यादा होगा। <clears throat> टोटल खर्चा आपको दे दिया, वैल्यू में पूछ लिया, अब परसेंटेज में ना पूछ के वैल्यू में आपसे पूछा जा रहा है।
तो मुझे ये पता है मैम डिफरेंस कितना है, पांच का फर्क है, है ना, यहाँ पे पांच का यहाँ पे फर्क आ रहा है। तो यहाँ पे टोटल हमारे पास जो खर्चा है वो है एक करोड़ अस्सी लाख और यहाँ पे जो डिफरेंस है वो पांच का है। अब ये किसको किससे कंपेयर करें, यहाँ पे जो हमारा टोटल है ना ये तीन सौ साठ है, तो फाइव बाई थ्री सिक्सटी, तो इससे ही हम इसको कंपेयर करेंगे। ये जाएगा एक लाख पे और ये जाएगा दो पे, इसको हम सॉल्व करेंगे ढाई पे चला जाएगा तो ये बन जाएगा पच्चीस, ढाई लाख, एक लाख गुना पच्चीस इज दो लाख पचास हजार, तो ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी ढाई लाख। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि हमें ये देखना है कि हमारे लिए टोटल कितना है, प्रोपोर्शन निकालना है ना एक अस्सी का, तो मुझे ये पता है टोटल तीन सौ साठ डिग्री का एंगल है और यहाँ पे पैंतालीस और पचास है, तो यहाँ पे पांच डिग्री का फर्क है, तो फाइव बाई थ्री सिक्सटी से एक करोड़ अस्सी लाख को हम करेंगे मल्टीप्लाई और आपका आंसर निकल के आ जाएगा कितना ज्यादा खर्चा हुआ है कि, किस पे, बास्केटबॉल पे एज कंपेयर टू टेनिस। तो ज्यादा बताना था तो यानी कि डिफरेंस हमें लेके चलना था। यहाँ पे गड़बड़ मत कर देना कभी भी कि नीचे हंड्रेड ले लेंगे, अगर ये परसेंटेज में दिया जाता फिर तो हंड्रेड लेते, अब ये डिग्री में दिया गया है तो हम यहाँ पे थ्री सिक्सटी ही लेंगे नीचे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। How much percent less is spent on football than that on cricket? Cricket से कितना प्रतिशत कम खर्चा हुआ है फुटबॉल पे? क्रिकेट से कितना प्रतिशत कम खर्चा हुआ है फुटबॉल पे? क्रिकेट पे जो खर्चा हुआ है वो इक्यावन बाई थ्री सिक्सटी है, फुटबॉल पे जो खर्चा हुआ है वो fifty four by three sixty है। तो कितना कम हुआ है, यानी कि डिफरेंस हम यहाँ पे लेके चलेंगे और अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा मैम, हमें ये पता है कितना कम है, यहाँ पे सॉल्व कर लो। यहाँ पे हमारे पास वैल्यू है सत्ताईस, सत्ताईस कम है, चौवन इक्यासी से सत्ताईस कम है। अब यहाँ पे हमें देखना है कितना प्रतिशत कम है, किससे, क्रिकेट से फुटबॉल, तो क्रिकेट से कंपेयर करेंगे, मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पे हंड्रेड, इसको सॉल्व कर लो। ये कितने पे जाएगा, नाइन थ्री जा और ये नाइन नाइन जा, ये वन पे चला जाएगा, थ्री पे, वन बाई थ्री है, मतलब thirty three is to one by three percentage. तो answer will be option number C. C इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा। आगे देखो, अगर जो अमाउंट स्पेंड होती है स्पोर्ट्स पे वो दो करोड़ है, तो बताओ क्रिकेट और हॉकी पे टोटल कितना खर्चा होगा? यहाँ पे मैम हमें ये पता है क्रिकेट और हॉकी की बात हो रही है ना, तो टोटल कितना प्रपोर्शन है इसका? इसका प्रपोर्शन है 144 आउट ऑफ 360 और यहाँ पे टोटल है दो करोड़, तो इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। दो करोड़ से 144 को मल्टीप्लाई कर लो और 360 से डिवाइड करना है, तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आएगी 36, 12 के टेबल पे तीन पे जाएगा, ये 12 पे चला जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे ये जाएगा चार पे, तो फोर टू जा एट, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा 80 लाख। 80 लाख हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा, option number B. B is the very very correct answer, ठीक है। तो ये था हमारा डीआई, पाई चार्ट डीआई मैंने आपको करवाया। अब हम बात करेंगे हमारे पेपर वन के मिक्स क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन आपके सामने है, एक मिनट दीजिए बस, और फिर इसका आंसर आपने बताना है। चलिए, तो यहाँ पे हम टीचिंग में डिफरेंट टूल्स पढ़ते हैं, तो इनमें से कौन से टूल्स हैं जो यूज किए जाते हैं for creating and sharing mind maps. Mind maps क्या होते हैं कि जहां पे आप एक पॉइंट, एक टॉपिक को अलग-अलग तरीके से रिलेट करते हैं, ठीक है, और एक चीज से बाकी और चीजें निकाल के रखते हैं। जैसे एक टॉपिक पढ़ा, उसमें क्या-क्या चीजें हैं, उससे एसोसिएटेड सारी चीजें, उसका एक माइंड मैप बनाना, मतलब एक चीज को दूसरी चीज से लिंक करना, सो दैट वो आपको रिटेन करने में हेल्प करे। तो यहाँ पे हमारे पास अलग टूल्स हैं जो प्रोवाइड किए जाते हैं, तो आपको बताना है कौन सा टूल है जो यूज किया जाता है क्रिएट करने के लिए और शेयर करने के लिए mind maps. X mind, Mindomono, Mindomo, Coggle, mind master और मीरो।
तो ये क्वेश्चन जो है बिल्कुल याद रखने वाला क्वेश्चन है। सारे के सारे टूल्स जो है ना ये हमारे, ये सारे के सारे टूल्स इस्तेमाल में लाए जाते हैं फॉर यूजिंग और फॉर क्रिएटिंग और शेयरिंग माइंड मैप्स, ठीक है। सभी के सभी, नो, सभी के सभी टूल्स हैं जो यहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। एट, यहाँ पे पांच के पांच टूल्स यूज होंगे, इसको ध्यान रखना। आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे आईसीटी से, ट्रेनिंग मटेरियल है और आपको फाइल फॉर्मेट बताना है कौन सा यूज होगा। अगर आपको प्रिंट करने हैं copies of instruction on how to play his music, अब आपको ट्रेनिंग देनी है कि म्यूजिक सिखाना है आपको, तो किस फाइल फॉर्मेट में म्यूजिक फाइल होगी। साउंड फाइल्स जो है प्ले करनी है, हेल्प करनी है, प्रिंटेड कॉपीज है ऊपर वाले में, दूसरे में म्यूजिक की साउंड फाइल्स हैं तो वो किस फाइल फॉर्मेट में होंगी, वीडियो फाइल्स जो है वो किस फाइल फॉर्मेट में होंगी, और इमेजेस जो है वो किस फाइल फॉर्मेट में होंगी, ये आपको बताना है। File format one of the most important topics है जो पूछा जाता है आईसीटी में। तो आंसर आ रहा है मेरे पास ऑप्शन नंबर बी, नहीं सी। तो यहाँ पे जो प्रिंटेड कॉपीज है वो मैम डॉक फाइल में होंगी, बिल्कुल ए का सेकंड होगा। साउंड फाइल्स है एमपी थ्री, बी का वन होगा। फिर इसके बाद वीडियो फाइल्स मैम एवीआई में होंगी, और जो इमेजेस है वो जेपीजी में होती है, पीएनजी, जेपीजी है, इमेज फाइल फॉर्मेट है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फुल फॉर्म भी लिख दिया, audio video interleave, joint photographic expert group, document और MP three is mega audio layer three, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। आगे देखिए next question, the issue of research ethics is pertinent at which of the following stages of research. ये इंपॉर्टेंट है, रिसर्च एथिक्स के इशू कहां कहां पे आ सकते हैं।
तो रिसर्च एथिक्स ना तीन जगह पे आता है, और वो कौन सी है? डेटा कलेक्शन, डेटा एनालिसिस और रिपोर्टिंग ऑफ रिसर्च फाइंडिंग्स। यहाँ पे तीन जगह पे आपको रिसर्च एथिक्स का वॉयलेशन देखने को मिलता है और ये क्वेश्चन बहुत बार आ रखा है। ये तीन पॉइंट्स हमेशा ध्यान रखना। डेटा कलेक्ट करते हुए आप गड़बड़ कर सकते हो, है ना, कि आप सही मेथड यूज नहीं कर रहे, आपको जो अप्रोप्रिएट टेक्निक यूज करनी चाहिए थी वो आपने यूज नहीं की। डेटा एनालाइज करते हुए आप वही चीजें देख रहे हो जो आपके लिए जरूरी है। जैसे हम पढ़ते हैं ना कि रिसर्चर का काम क्या होता है, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करना, डिसअप्रूव करना। तो जो वो चीज करना चाहता है वो चीज को वो एक्सेप्ट करता है, उसी चीज को देखता रहेगा, बाकी चीज को इग्नोर कर देगा। और फिर जो रिपोर्टिंग करेगा, जब उसकी रिसर्च फाइंडिंग्स आएंगी तो गलत चीजों को रिपोर्ट करेगा। यहाँ पे तीन जगह पे रिसर्च एथिक्स का वॉयलेशन हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है हमारा मैथ्स से, प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हम बीस रुपए और तीस रुपए की चीज को चौबीस रुपए में बेच रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा करेक्ट आंसर? तो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है, देखने में ऐसा लगता है यहाँ पे हम लगा सकते हैं मिक्सचर एंड एलिगेशन, बट यहाँ पे क्या होता है ना, हमें जो क्वांटिटी है उसको सेम रखना चाहिए हमेशा पी एंड एल के केस में। तो यहाँ पे अगर मैं एक डजन ले लूं बीस रुपए वाले और एक डजन तीस रुपए वाले ऑरेंजेस ले लूं, तो दो डजन मेरे पास आएंगे कितने, पचास रुपए के, ठीक है। और मैं उसको बेच रही हूँ कितने में, चौबीस रुपए में। तो मैं बेच कितने में रही हूँ, मतलब अड़तालीस रुपए में बेच रही हूँ। तो फायदा कितने का, ये तो हुआ सीपी, ये हुआ एसपी, तो फायदा हुआ या लॉस? मैम लॉस हो गया। पचास की चीज खरीद के हमने बेच दी अड़तालीस में, तो दो रुपए का लॉस हुआ। कितने पे लॉस होता है हमेशा सीपी पे, पचास पे मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, चार परसेंट का लॉस आपके पास निकल के आ जाएगा, फोर परसेंट लॉस। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, B is the very correct answer.
आगे देखो, ये इंपॉर्टेंट है, हमारे पास इंस्टीट्यूशन है, एपेक्स लेवल इंस्टीट्यूशन, और ये किस काम के लिए बने हैं ये आपको मैच करना है। मैं आपको थोड़ा सा आंसर दिखा देती हूँ, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देती हूँ। आई होप ये आपको क्लियरली विजिबल होगा आपको यहाँ अभी, ठीक है। इसको मैच करना है आपने। तो यूजीसी जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ये किसके लिए है? टीचर एजुकेशन, टीचर इंस्टीट्यूशन के तो लिए तो नहीं है, किस लिए है ये? Legal matters in education, no. Recognising and quality issues in technical institution, technical institution के तो लिए मैम एआईसीटी है, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे यूजीसी जो है ये करता है मैम यहाँ पे कोऑर्डिनेशन और क्वालिटी मेंटेनेंस का काम, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलते हैं ना यूजीसी अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज में ही आपको रिसर्च करनी चाहिए, तो यहाँ पे यूजीसी जो है वो कोऑर्डिनेशन और क्वालिटी मेंटेनेंस का काम करता है। एआईसीटीई जो है ये टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस के लिए है, ठीक है। नैक जो है वो किसके लिए है? ग्रेड ऑफ एक्सीलेंस प्रोवाइड करता है, नैक एक्रेडिशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। फटाफट फुल फॉर्म बता दो नैक की, ठीक है, पेपर में आती है। और एनसीटीई जो है ये हमारी बात करता है यहाँ पे टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स की। तो आंसर जो होगा वो क्या बन जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे तो आंसर बनेगा हमारा, एक सेकेंड, ए का बनेगा थर्ड, बी का बनेगा फोर्थ, सी का बनेगा यहाँ पे टू और डी का बनेगा फाइव, है ना। डी का फाइव होना चाहिए ना यहाँ पे, लीगल, अरे ये गलत है, डी का यहाँ पे फाइव बनेगा, ठीक है, डी का यहाँ पे फाइव आएगा। नैक लीगल मैटर्स थोड़ी देखता है, नैक तो है जो एक्रेडिशन का काम करता है, ठीक है, कि ए ग्रेड है, ए प्लस है, ये चीज आती है यहाँ पे। तो फटाफट फुल फॉर्म बता दो नैक की, पता तो सबकी होनी चाहिए, बट नैक की पेपर में आ रखी है, national assessment and accreditation council, याद रखना इसको। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए कौन सी फैलेसी है इस आर्ग्यूमेंट में। Some birds are not beautiful creatures, all dogs are beautiful creatures, therefore no dogs are birds.
यहाँ पे ये ओ है, ठीक है, और ये ए है, और यहाँ पे ये I R है, सॉरी ई आर है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बन रहा है, some birds are not beautiful creatures और all birds are beautiful creatures. तो यहाँ पे जो हमारी फैलेसी अराइज हो रही है वो हो रही है illicit process of major term. जो हमारी जो मेजर टर्म है वो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रही ना, सॉरी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रही। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे नो डॉग्स आर बर्ड्स है, तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट, एक मिनट, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है हमारी जो बर्ड टर्म है, और यहाँ पे हमारी जो टर्म है वो डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। तो illicit process of major term की फैलेसी यहाँ पे अराइज हो जाएगी, क्योंकि अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो दोनों में होनी चाहिए, ये बात होती है इलिसिट मेजर में। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए, which of the following are objectives in marketing communication. Marketing communication के कौन से ऑब्जेक्टिव हैं? Building competitive brands, category need, brand awareness, brand attitude, brand purchase intention.
तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यहाँ पे है बिलिटिंग कंपेटिटिव ब्रांड्स, मतलब नीचा दिखाना मार्केटिंग का ऑब्जेक्टिव कभी भी नहीं है। मार्केटिंग में भी हम एथिक्स पढ़ते हैं, ठीक है, मार्केटिंग में भी हम एथिक्स पढ़ते हैं। कभी भी आप किसी और चीज को नीचा दिखा के ऊपर उठोगे तो वो चीज बिल्कुल गलत है। तो यहाँ पे बिलिटिंग कंपेटिटिव ब्रांड जो है ये यहाँ पे नहीं आएगा। Category need, brand awareness, brand attitude, brand purchase intention इसका करेक्ट आंसर होगा। तो option number B is the very correct answer. आगे देखो इस क्वेश्चन को, बहुत आसान और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन का। If this statement all cricketers are rich person is given as false, all cricketers are rich person मतलब ए जो है वो आपको फॉल्स दिया हुआ है, तो आप बताइए इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो अनडिटरमाइंड रहेगी, अनडिटरमाइंड कौन सी टर्म रहेगी। तीन रिलेशन होते हैं अपने पास, कॉन्ट्रेरी, सब कॉन्ट्रेरी, चार होते हैं सॉरी, ऑल्ट्रेशन और कॉन्ट्राडिक्टरी। तो यहाँ पे ए के साथ तो तीन ही रिलेशन बनेंगे क्योंकि सब कॉन्ट्रेरी तो नीचे वालों में होता है, सम और सम नोट में। तो ये तीन रिलेशन हमें देखने हैं। तो अनडिटरमाइंड किसमें होगा, ये मेरे को फॉल्स ऑलरेडी दे रखा है। तो सबसे पहला रिलेशन हमें देखना होता है कॉन्ट्राडिक्टरी। अगर ये फॉल्स है तो ये तो हंड्रेड परसेंट ट्रू है, तो अनडिटरमाइंड तो नहीं है। तो यहाँ पे जो सम नोट वाला है, सम नोट वाला तो मैम यहाँ पे आएगा नहीं क्योंकि वो तो ट्रू हो जाएगा। No cricketers are rich person, ये दोनों एक टाइम पे सही नहीं हो सकते, है ना। एक फॉल्स है तो दूसरा ट्रू होगा, एक ट्रू है तो दूसरा फॉल्स होगा, ऐसा होता है क्या? फटाफट बताएंगे। आंसर मेरे पास बी आ रहा है। अगर मैम यहाँ पे ए हो ही नहीं सकता, इसको कांटा मार के आगे बढ़ जाओ ना, क्यों पूछ रहे हो? पर मैं तो पूछूंगी क्योंकि पेपर में सिर्फ अगर ये आ गया तो। तो यहाँ पे क्या होता है, दोनों एक बारी में सत्य नहीं हो सकते, जो कॉन्ट्रेरी होते हैं ना वो दोनों एक बार में ट्रू नहीं हो सकते, फॉल्स हो सकते हैं। तो यहाँ पे फॉल्स भी हो सकते हैं क्या? वो फॉल्स हो सकते हैं पर जरूरी नहीं है। अनडिटरमाइंड ट्रू भी हो सकता है एक, अगर एक फॉल्स है तो दूसरा ट्रू भी हो सकता है, ये फॉल्स है तो ये भी फॉल्स हो सकता है, तो ये अनडिटरमाइंड हो जाएगा क्योंकि दोनों फॉल्स हो सकते हैं बट दोनों ट्रू नहीं हो सकते। तो एक फॉल्स है तो दूसरा या तो ट्रू है या फॉल्स है, दोनों हो सकता है। ऐसे ही अब हमारे पास सबऑल्ट्रेशन में होता है, अगर ऊपर हंड्रेड परसेंट फॉल्स है तो नीचे ट्रू भी हो सकता है और फॉल्स भी हो सकता है, क्योंकि जो फॉल्स है वो जो है वो ऊपर की तरफ जाता है और ट्रू नीचे की तरफ जाता है। तो कुछ चीजें सच्चाई सच है तो पूरी चीजें सच हो ऐसा जरूरी नहीं है। दस में से अगर आठ चीजें सच्ची हैं, दो गलत हैं, तो पूरी चीजें हम, हमेशा सही नहीं हो सकती। तो नीचे अगर ट्रू है तो ऊपर ट्रू होगा श्योर नहीं है, तो अगर ऊपर फॉल्स है तो नीचे ट्रू भी हो सकता है फॉल्स भी हो सकता है, तो ये भी क्या बन जाएगा, अनडिटरमाइंड। तो बी और सी इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे बन जाएगा। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है हमारे पास रिसर्च टाइप से रिलेटेड और उसके नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हुए हैं।
Experimental research, ex post facto जो आफ्टर दी फैक्ट मतलब जो चीज हो जाती है उसके बाद हम देखते हैं, पार्टिसिपेशन ऑब्जर्वेशन और ग्राउंडेड थ्योरी अप्रोच। फटाफट करिए, पाँच क्वेश्चन और करेंगे, इसके साथ ही हमारे सौ क्वेश्चन आज की क्लास में पूरे हो जाएँगे पेपर वन और पेपर टू कॉमर्स के। ठीक है, तो देख लेना, अपना स्कोर जरूर बताना और कैसा लगा क्वेश्चन करके। ठीक है, और क्वेश्चंस में जो भी क्वेश्चन समझ नहीं आया उसको ट्राई करो कि समझो कि क्या चीज क्वेश्चन में पूछी गई थी और आप कहाँ पे अच्छे से नहीं उस चीज को समझ पाए हो। यही चीज हेल्प करेगी, जितने ज्यादा प्रीवियस ईयर करोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा। हिंदी में देख लो, तो आंसर मेरे पास आ रहा है ऑप्शन नंबर थर्ड, आंसर इसका वन है। ठीक है, ए भी आया है, यस बिल्कुल सही। ठीक है, तो आंसर थर्ड नहीं फर्स्ट होगा। यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में हम क्या करते हैं, हम कंट्रोल करते हैं एक्सोनोशियस वेरिएबल को और मैनिपुलेट करते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल को, उसका इफेक्ट देखते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल पे। तो ए का क्या बनेगा, फाइव बनेगा, बिल्कुल सीधी सी बात दे रखी है। Ex post facto after the fact, तो यहाँ पे getting a casual facts by retrospective analysis, retrospective analysis ex post facto का कीवर्ड है। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन मतलब जो लोग जिनको आपने ऑब्जर्व करना है, ग्रुप बनाया, उन्हीं को ऑब्जर्व कर रहे हो, उन्हीं को स्टडी करोगे। तो emphasis is the access to reality by sharing the perspective of people, कि आप क्या कर रहे हैं, जो लोग का क्या विचार है किसी चीज पे, क्या परसेप्शन है, उस चीज को आप लेके चल रहे हो। और ग्राउंडेड थ्योरी जो होती है वो बात करती है जर्नलाइजेशन की। ठीक है, तो यहाँ पे जर्नलाइजेशन होता है, डिस्क्राइबिंग द स्टेटस और कंडीशन, ये हमारी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आती है। तो यहाँ पे जो फोर्थ पॉइंट था ये हमारा डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का था, आंसर यहाँ पे बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एक से ही हो गया था, ए का फाइव, इसी से वो आंसर बन गया था। ये क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको करो सॉल्व, आईसीटी का क्वेश्चन है। दो बाइनरी नंबर्स है हमारे पास, पी और क्यू। एक्स जो है वो पी और क्यू बता रहा है, और का मतलब है एडिशन है ना, या मल्टीप्लीकेशन, और का मतलब होता है एडिशन, या ये और या ये, और वाई है पी एंड क्यू, मतलब यहाँ पे है मल्टीप्लीकेशन। तो आपको यहाँ पे बताना है करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो जो ये वैल्यूज हैं इन वैल्यूज को लिख लो, 1 0 1 1 0 0 0 1। क्यू जो है वो है 0 1 0 0 1 1 1 0। तो आप देख रहे हो जहां पे 1 है वहां पे 0 है, मतलब अगर मुझे ऐड करना है तो सबका आंसर यहाँ पे क्या आने वाला है, 1 आने वाला है। अगर मुझे मल्टीप्लाई करना है तो सबका आंसर क्या आने वाला है, 0 आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर अब मुझे बताना है कि x और y की वैल्यू क्या है, तो यहाँ पे वैल्यू क्या है 1 1 1 सबकी अगर ऐड कर रहे हैं और मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो 0 0 0, तो आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे डी आ जाएगा। एंड का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, और और का मतलब होता है ऐड। ठीक है, ये चीज हमेशा ध्यान रखना, एंड मल्टीप्लाई को सिग्निफाई करता है और जो और है वो प्लस को, एडिशन को सिग्निफाई करता है। तो जब यहाँ पे हमारे पास वैल्यू बनेगी इस तरीके से तो ये वैल्यू हमारी यहाँ पे बन जाएगी। अगर मल्टीप्लाई करना हो 1 और 1 को, जैसे 1 है और 1 है तो ये 1 ही बनेगा। अगर ऐड करना है तो ये 1 0 बनेगा। ठीक है, 1 और 1 जो है वो क्या बनाते हैं, 1 0, क्योंकि 1 और 1 2 बनता है और 2 को बाइनरी में क्या लिखते हैं, 2 की पावर 0, 2 की पावर 1, तो 2 की पावर 1 में लिखेंगे तो 1 0 यहाँ पे बनेगा। ये चीज ध्यान रखना, कंफ्यूजन यहाँ पे हो जाती है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फॉर्मेटिव और summative assessment, one of the most important topics in teaching aptitude. तो आपसे यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर दिए हुए हैं फॉर्मेटिव और सम्मेटिव असेसमेंट के, ठीक है, बहुत सारे टीचिंग लर्निंग कॉन्टेक्स्ट में। तो आपको बताना है फॉर्मेटिव असेसमेंट से कौन सी वैल्यू यहाँ पे रिलेट करती है और ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिए गए हैं। ठीक है, ये रहे आपके ऑप्शंस। लर्निंग स्टैंडर्ड को जज करने के लिए यूज किया जाता है, इंप्रूवमेंट के लिए यूज होता है, ठीक है, ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शन होता है, extended to performance appraisal of teacher, student and institution, assessment is formal and post instructional in nature, based on participation of both teacher and student. अब फॉर्मेटिव जो होता है वो ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शन होता है और समेटिव होता है आफ्टर the instruction. अब जैसे मैं आपका टेस्ट ले रही हूँ ये तो फॉर्मेटिव असेसमेंट होगा, आपका UGC NET का एग्जाम होगा जिस दिन 18 को, वो आपका समेटिव असेसमेंट होगा, उसका रिजल्ट आएगा जब। तो यहाँ पे लर्निंग स्टैंडर्ड को जज करने के लिए किया जाता है क्या मैम? नहीं, लर्निंग स्टैंडर्ड को तो हम यहाँ पे जज नहीं करेंगे क्योंकि वो तो हमारा सबमेटिव में होगा, है ना, वो तो हमारा सबमेटिव में होगा। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर ए तो हो नहीं सकता, इसको करो कैंसिल।
इसके बाद देखो यहाँ पे क्या है, ड्यूरिंग इंस्ट्रक्शन वाला पॉइंट दोनों में है, ये तो आएगा, बी भी दोनों में है, बिल्कुल इंप्रूवमेंट के लिए होता है। Used is extended to performance appraisal of teacher, ये तो मैम समेटिव में ही होगा ना, जब परफॉर्मेंस अप्रेजल आप देखोगे कि जब आप पेपर देके आओगे तब कितना पढ़ा और कितना पढ़ा हुआ आया, वो चीज है, तो सी भी नहीं आएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। एफ क्या है, participation of both teacher and student, ये बात बिल्कुल सही है। अब मैं आपको प्रैक्टिस करवा रही हूँ तो मेरा भी पार्टिसिपेशन है, आपका भी पार्टिसिपेशन है, तो यहाँ पे आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। ए और बी जो है वो कंप्लीट करते हैं टुगेदर टास्क को 20 घंटे में। आफ्टर 5 आवर्स ए लीव कर देता है और बी बचा हुआ काम 45 घंटे में पूरा करता है। ठीक है, बी को 45 घंटे लगते हैं। तो यहाँ पे कितने आवर्स हैं जो ए को लगेंगे अगर उसने सारा काम खुद किया होता। यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैम हमें बनाना होता है टेबल। ए और बी मिलके काम कर रहे हैं और अकेला यहाँ पे बी है जो उसने काम किया। अब मैम कैसे निकालें काम, क्योंकि 20 घंटे तो उन्होंने काम करना था मिलके, तो मिलके वो 20 घंटे में काम कर लेते, ये तो ठीक है। बी कितने दिन में काम करेगा, कितने देर में काम करेगा पूरा, वो कैसे पता लगेगा, क्योंकि उसने तो 5 घंटे काम करने के बाद अकेले काम करना स्टार्ट किया। तो हम ये देखेंगे कि भाई 20 घंटे में अगर आपने 5 घंटे काम किया तो आपने कितना काम निपटा दिया, आपने वन फोर्थ काम निपटा दिया। वन फोर्थ काम अगर आपका निपट चुका है तो यहाँ पे आपके पास बचा कितना, थ्री फोर्थ। थ्री फोर्थ काम आपने किया है कितनी देर में, 45 आवर्स में। थ्री फोर्थ काम हुआ है 45 आवर्स में। तो यहाँ पे टोटल काम कितनी देर में होगा, 45 इंटू फोर बाई थ्री, तो यहाँ पे 60 आवर्स आपको लगने वाले हैं। ठीक है, तो 60 घंटे यहाँ पे लगेंगे बी को, तो बी को अकेले को लगेंगे 60 घंटे। अब यहाँ पे ले लो एलसीएम, यहाँ पे आएगा 3, यहाँ पे आएगा 1, तो यहाँ पे बचा क्या 2। ये जो ए की एफिशिएंसी है, ये एफिशिएंसी निकली कि ए और बी मिलके 3 काम करते हैं, ए बी अकेला एक काम करता है, तो ए अकेला 2 काम कर देगा। टोटल काम 60 करना है तो 60 बाई टू यानी कि 30 आवर्स उसको लगने वाले हैं उस काम को पूरा करने में। अगर अकेला ए काम करता ना 30 घंटे में पूरा काम कर देता। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन को देखिए, लास्ट सेकंड क्वेश्चन है हमारी आज की क्लास का। अगर एक टीचर को एक स्मॉल एनिमेटेड वीडियो बनानी है अपने टॉपिक से रिलेटेड, तो वो किस चीज की सहायता ले सकती है, किस चीज की सहायता यहाँ पे ली जाएगी?
तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। बी और डी जो है एनीमेकर और पेवटून, ये जो है ये आपकी स्लाइड्स को अच्छा बनाने में, वीडियो को अच्छा बनाने में, एनिमेशन में। हमने जब लास्ट सेशन में मैंने आपको दिसंबर 2023 वाला पेपर सोल्व करवाया था तो उसमें एनीमेकर था ना, जिसमें एनिमेशंस वगैरह होती हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज होता है, तो वहां पे क्विज से रिलेटेड पूछा हुआ था, तो एनीमेकर को हमने एलिमिनेट किया था। तो एनीमेकर वीडियो बनाने में, पोर्टून जो है ये भी वीडियो बनाने में क्या है, काम आते हैं। गूगल डॉक्यूमेंट जो है ये हमारे क्विज के लिए होता है, यहाँ हमारे पास क्वेश्चंस वगैरह होते हैं इसमें। Mind mapping tools mind map बनाने में काम आते हैं, ठीक है। और पोल एवरीवेयर जो है ये भी क्विज का एक टूल है, ठीक है, क्विजेस के लिए है ये भी। तो आंसर क्या होगा इसका, बी एंड डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, सीरीज वाला क्वेश्चन है, पैटर्न फाइंड आउट करना है आपको और बताना है यहाँ पे क्या वैल्यू आएगी। This is the last question of our today's class. तो यहाँ पे डिफरेंस कितना है, पांच का है। यहाँ पे देखें तो नौ का डिफरेंस है। यहाँ पे अगर हम देखें तो कितना है, पंद्रह का डिफरेंस है, है ना। फिर इसके बाद इसको चेक करें तो यहाँ पे पांच और यहाँ पे पच्चीस का डिफरेंस है। तो क्या मुझे कुछ चीज यहाँ पे समझ आ रही है? यहाँ डबल डिफरेंस किया, चार का डिफरेंस आया, यहाँ पे छह का डिफरेंस आया है, यहाँ पे दस का डिफरेंस आया है। तो यहाँ पे कुछ समझ तो नहीं आ रहा, आ रहा है क्या कुछ समझ कि डबल डिफरेंस है, हम इसको कुछ कर सकते हैं? नहीं मैम, यहाँ तो कुछ बात बन नहीं रही। बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर और क्या लॉजिक लगेगा?
मैम जब हमारे पास कोई डबल डिफरेंस में बात ना बने ना, तो हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे स्क्वायर करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे जो, यहाँ पे अगर थ्री है तो मतलब टू की पावर वन और वन की पावर वन। यहाँ पे हमारे पास है एट, एट में हम क्या ले सकते हैं, टू की पावर टू लेंगे चार बनेगा, और टू की पावर, और टू की पावर टू चार, और टू की पावर टू दो बार लेंगे तो बनेगा। फिर यहाँ पे वन, मतलब इसका मतलब है हमारे पास ये जो वन है उसका हमने स्क्वायर लिया या टू की पावर वन ली। आ, इसको मैं देखती हूँ यहाँ पे अगर डबल डिफरेंस है तो कुछ नहीं बन रहा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे थ्री जो है वो कैसे बन सकता है, वन का स्क्वायर प्लस टू की पावर वन, है ना, इस तरीके से बन सकता है। ये थ्री बन गया। फिर हमारे पास एट, एट है, एट टू का स्क्वायर प्लस टू की पावर टू, ये आठ बन रहा है। अब यहाँ पे मेरे पास नेक्स्ट है सेवनटीन, टू की पावर अगर यहाँ पे वन ले रही हूँ, टू ले रही हूँ, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर करूँ नाइन आता है, ठीक है, और यहाँ पे टू का क्यूब करूँ नाइन और एट, ये भी सेवनटीन बन गया। तो मतलब यही फॉलो हो रहा है, मतलब एक बार क्या है हम असेंडिंग ऑर्डर में नंबर ले रहे हैं उसका स्क्वायर ले रहे हैं, और एक बार टू की पावर को बढ़ाते जा रहे हैं। तो नेक्स्ट फोर का स्क्वायर होगा प्लस टू की पावर फोर होगा। टू की पावर फोर कितना होता है, टू की पावर फोर सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन में सिक्सटीन जोड़ दो बत्तीस बन रहा है मैम, ये भी बन रहा है। तो हाँ आगे भी हमारे नंबर्स बनेंगे। आगे फिफ्टी सेवन दिया हुआ है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और टू की power five thirty two, twenty five plus thirty two fifty seven बन गया ये भी। तो आगे भी पक्का बनेगा ही अब तो। तो यहाँ पे देखो आगे नंबर क्या होगा, सिक्स का स्क्वायर प्लस टू की पावर सिक्स, मतलब चौसठ, चौसठ और छत्तीस, ये बन रहा है सौ, ठीक है सौ। तो सौ ऑप्शन में भी है, आंसर आ गया। बट आगे भी इसको देख लेते हैं, आगे हमारे पास क्या बनेगा, सेवन का स्क्वायर प्लस टू की पावर सेवन, तो चौसठ का डबल कितना होता है एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस में फोर्टी नाइन को जोड़ना है, यहाँ पे बनेगा वन सेवेंटी सेवन, बिल्कुल। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। तो ये एक और क्वेश्चन है, चलो एनईपी से भी रिलेटेड कर ही लो क्वेश्चन। एनईपी 2020 से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं क्योंकि ये हमारी रिसेंट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है। ये लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, इसके बाद करते हैं वाइंड अप। तो जब भी डबल डिफरेंस से कुछ ना बन रहा हो ना, तो स्क्वायर वगैरह करने की कोशिश किया करो कि एक नंबर का स्क्वायर ले रहे हैं उसमें एक नंबर जोड़ रहे हैं, या एक नंबर कम कर रहे हैं, या एक नंबर का स्क्वायर एडिशन में जुड़ता जा रहा है, वो चीज आपको यहाँ पे हेल्प करेगी। ये आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, ठीक है, और ये अपने दिमाग में रखना पड़ेगा कि हाँ इस तरीके का भी पैटर्न है जो पूछा जा सकता है।
क्योंकि नंबर मेरा बढ़ता जा रहा था, है ना, इंक्रीजिंग ट्रेंड में। कौन से कौन से प्रिंसिपल हैं जो आइडेंटिफाई किए गए हैं एनईपी 2020 के द्वारा? Strict separation between arts and science, education is a private service, development of multidisciplinary, extensive use of technology, promotion of ethical and constitutional values. तो इसका आंसर बी और सी आ रहा है, answer is option number C. देखो मैम स्ट्रिक्ट सेपरेशन ये बिल्कुल गलत है, बात कर रहे हैं मल्टी डिसिप्लिनरी की, ये तो इसको कोऑर्डिनेट करने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन था ना, यहाँ पे हमारे पास सी और ए, ये तो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, या तो सी आएगा या ये ए आएगा। सी मेरे को पता आएगा ही आएगा, मल्टी डिसिप्लिनरी फीचर है, ए नहीं आएगा, ठीक है, ए को एलिमिनेट कर दो। तो हमारे पास बचे दो ऑप्शन, सी और डी कॉमन है, ए और बी में से देख लो। एजुकेशन एक प्राइवेट सर्विस है, जी नहीं, एजुकेशन एक सोशल सर्विस है, ठीक है, तो ये भी नहीं आएगा। और extensive use of technology use करनी है बिल्कुल, और प्रमोशन करना एथिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज का, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो ये थे हमारे आज के सवाल। I hope कि आपको ये पूरा मॉक टेस्ट देके, जिसने पूरा मॉक टेस्ट दिया होगा तो उसको एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया होगा, और इस तरीके से क्वेश्चन को कैसे फ्रेम किया जाता है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, तो यहाँ पे आपको एक और तरीके से मिल, पता लग जाता है कि ओवरऑल जब हम क्वेश्चन करते हैं सारे मिक्स यूनिट्स के, तो किस तरीके से हमें क्वेश्चन को अप्रोच करना रहता है। कोई भी किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो you can ask, otherwise आज की क्लास को करते हैं यहीं पे समाप्त। Thank you so much, मेरी तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो गई, I hope कि आपकी भी प्रैक्टिस हो गई होगी। एंड थोड़ा सा एफर्ट डालने की कोशिश की थी कॉमर्स वाले बच्चों के लिए स्पेशली, कि कॉमर्स का ही paper 1 भी जो है मैं आपको करवा दूं, तो वो चीज़ भी मैंने की। बहुत सारे मार्केटिंग, देखो जैसे मार्केटिंग से रिलेटेड, ठीक है, हमारे पास रिसर्च एथिक्स से रिलेटेड जो क्वेश्चन एक दो थे वो हमारे रिलेट करते हैं पेपर 2 से भी, तो वो क्वेश्चन भी मैंने आपको यहाँ पे करवाए हैं। और एक पाई चार्ट डीआई की बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, वो भी मैंने आपको आज पूरी करवा दी है, पाई चार्ट डीआई भी मैंने कंप्लीट करवा दी है। वैसे तो बहुत सारी क्लासेस मैंने ली हुई है पाई चार्ट की, ठीक है, तो आज एक और क्लास में एक और डीआई हमने यहाँ पे कवर कर ली थी। चलिए, तो आज का सेशन यहीं पे रखते हैं, यहीं तक रखते हैं। Thank you so much, bye bye. Comments में जरूर बताना, और कल से आपके लिए जो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, कल से क्लासेस है 5 बजे, तो ये जो क्लास है आपकी कॉमर्स की, इसमें आपको 100 क्वेश्चंस इन 120 मिनट्स का जो टारगेट अपना है वो हमने पूरा करना है। क्वेश्चन दिखेगा, 10-10 सेकंड का टाइम मिलेगा और आपको आंसर देना है, और फिर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन को देख के, आंसर को देख के और आंसर का सोल्यूशन डिस्कस करके, ठीक है। तो इस तरीके से ही आपकी क्लास है जो इससे भी फास्टली तरीके से रहने वाली है। आज तो थोड़ा स्लो चली मैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर करवाना था दिसंबर 2023 का। कल आपके प्रीवियस ईयर भी होंगे प्लस एमसीक्यूज भी होंगे, 50-50 क्वेश्चन होंगे यूनिट 1 और यूनिट 2 के। टोटल 100 क्वेश्चंस को हम कवर करने वाले हैं 5 से 7 बजे। और paper 1 का जो सेशन है वो 4 बजे होगा JRFAdda चैनल पे। 50 क्वेश्चन 50 मिनट में टारगेट है, देखते हैं मैथ्स के क्वेश्चन हम कर पाएंगे या नहीं 50 मिनट में 50, पर डीआई और मैथ्स के क्वेश्चंस हैं जो मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ, ठीक है। Thank you so much, मिलेंगे आपसे अब नेक्स्ट सेशन में जो कि होगा हमारा कल, ठीक है। और आज के लिए, अभी के लिए बाय बाय।
कमेंट्स में ज़रूर बताना कि किस तरीके से आपको ये सेशन है जो लगते हैं ज़रूर, सो that मैं इन पे भी थोड़ा इंप्रूवमेंट कर सकूं। एंड ज़रूर थोड़ा पार्टिसिपेट भी किया करो, ठीक है, क्योंकि कम पार्टिसिपेशन होता है तो ऐसा लगता है कि खाली क्लास को पढ़ाया जा रहा है, फिर मेरे को ऐसा लगता है कि क्यों लेनी क्लास, फिर छोड़ो, फिर आप लोग बोलते हो मैम क्लास ले लो, क्लास ले लो। पार्टिसिपेट भी किया करो अगर क्लास लेनी है, अदरवाइज अगर सेल्फ स्टडी करनी है तो बता दो, आप सेल्फ स्टडी करो, मैं फोर्सफुली नहीं पढ़ाऊंगी, मेरा कोई खुद से पढ़ाने का मन नहीं करता कि ना मेरे को तो सारा दिन पढ़ाना है। मुझे चाहिए कि आपको जितना पढ़ना है, आपको कोई भी हेल्प चाहिए इन द सेंस कि मैं आपको किसी तरीके से हेल्प कर सकती हूँ, सपोर्ट कर सकती हूँ, वो चीज़ आप ज़रूर बताओ, ठीक है। चलिए, thank you so much.
First question तुम्हारी स्क्रीन पे आएगा, जो जो पढ़ा चुकी हूं उसी बेस पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे है, बताओ आंसर देना है सभी को। दृष्टि हैंडबुक ना आपके घर पहुंचा दिया जाएगा, आपका एड्रेस जो रहता है ना उस बेस पे आपको पहुंचाया जाएगा। जैसे ही हैंडबुक रेडी हो जाएगा, अभी रेडी होने वाले फेज में चल रहा है, आपके घर में कुरियर कर दिया जाएगा। वैसे अगर एक बार कंफर्म करना है तो हेल्पलाइन नंबर पे पूछकर बता देना, वो तुमको सब बता देंगे, ठीक है। भावना, इन्वायरमेंट की कितनी क्लास हुई है? इन्वायरमेंट की देखो तुम क्या करना, जब JRFadda यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जाओगी तो वहां प्लेलिस्ट जो होता है ना, प्लेलिस्ट में आपको UGC NET paper 1 by Rachna ma'am ऐसे तुमको मिल जाएगा। जून एग्जाम की तैयारी के लिए ऐसे अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, यहाँ पे जाओगी ना तो तुमको इन्वायरमेंट की जो जो क्लासेस हुई है वो तुमको सब दिख जाएगी। हायर एजुकेशन से रिलेटेड जो हुई है, टीचिंग एप्टीट्यूड, कम्युनिकेशन, इस पूरे इसमें जाओगी तो सारे मेरे द्वारा ली हुई क्लासेस आपको दिख जाएगी, तो वहां देख लेना आप लोग, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Carbon monoxide, carbon monoxide is also primary air pollutant. और तुम्हें मैंने बताया था कल ही कि ये बहुत ही खतरनाक है। अब खतरनाक कैसे है ये तुमको इस क्वेश्चन में बताना है। It is an air pollutant when inhaled readily binds with the hemoglobin in the blood stream. हमारे ब्लड स्ट्रीम में हेमोग्लोबिन नाम का प्रोटीन होता है। This is one of the protein. Haemoglobin के कारण जो है रेड कलर आपको, हमारा जो ब्लड रेड कलर होता है ना, द रीजन इज हेमोग्लोबिन. इसलिए कई लोगों को देखना जब आप ब्लड टेस्ट कराते हो तो हेमोग्लोबिन किसी का कम होता है, किसी का ज्यादा होता है। ऑब्वियसली ऑक्सीजन कैरिंग कंपोनेंट है ये, हमारे शरीर में जो भी ऑक्सीजन कैरी होता है ये हेमोग्लोबिन उसमें इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो ये क्या करता है, कार्बन मोनोऑक्साइड हेमोग्लोबिन के साथ मिलकर जो है कौन सा लाइफ थ्रेटनिंग कंपाउंड बनाता है ये तुमको बताना है। और मैक्सिमम लोग सही आंसर दे रहे हैं। The answer is carboxy haemoglobin. ये याद रखना, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जो है ये कंपोनेंट जो है ना यही कारण बन जाता है एस्फिक्सिया का, दम घुटने लग जाता है इंसान का, और थोड़ी देर में सीधे ऊपर का जो है रास्ता, बोलते हैं ना टिकट कट जाती है उनकी। तो carbon monoxide is very dangerous primary air pollutant, यही कंपाउंड का नाम याद रखना। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है तुम्हारे स्क्रीन पे, बताओ। बायोमैग्निफिकेशन मैं तुमको पढ़ा चुकी हूं, अब इसी के ऊपर क्वेश्चन है स्टेटमेंट वाला, आराम से पढ़ना और आंसर देना। जितने भी टर्म्स और जितने भी चीजें यहाँ पढ़ रहे हो ना, जो लोग यूट्यूब पे इंडिपेंडेंटली पढ़ना चाहते हैं उनके लिए बोल रही हूँ, यहाँ से जो है नोट्स बना दिया करो साथ ही साथ, ठीक है। छोटे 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 क्वेश्चंस ही तुम्हारे बार बार रिपीट होते हैं अलग अलग लैंग्वेज में। अलग अलग लैंग्वेज मतलब आपका सिर्फ वो थोड़ा चेंज कर देते हैं लैंग्वेज एंड कंसेप्ट वही रहता है। देखो जैसे स्टेटमेंट वन देखो, बहुत ध्यान से पढ़ना। Biomagnification occurs when the toxic burden of large number of organism at higher trophic level is accumulated. क्या accumulate हो रहा है? Toxic burden of large number of organism at higher trophic level is accumulated and concentrated in the organism at lower trophic level. मतलब स्टेटमेंट तुमको कुछ अजीब सा नहीं लग रहा है कि जैव आवर्धन जो है तब होता है जब उच्च पोषी स्तर पर बड़ी संख्या में जीवों का विषाक्त बोझ जमा हो जाता है और निचले पोषी स्तर पर जीवों में केंद्रित हो जाता है। ऐसा कुछ पढ़ा था क्या तुमने बायोमैग्निफिकेशन में? सारे के सारे जो ए आंसर कर रहे हो, निहारिका का एक मुझे दिख रहा है डी, शालू का दिख रहा है डी, हाँ ऐसा कुछ तुम लोगों ने पढ़ा है क्या? हाँ ऐसा कुछ पढ़ा है क्या इस टाइप का जो स्टेटमेंट है? बायोमैग्निफिकेशन में क्या होता था? मैग्नीफाई होता था, यानी कि ये नीचे लेवल पे कोई कंसंट्रेशन नहीं होता था भाई, ऑर्गेनिज्म लोअर ट्रॉफिक लेवल पे कोई भी टॉक्सिक बर्डन नहीं होता था। जो लोअर लेवल का है वो ख-, वो उसने लिया टॉक्सिक मटेरियल, जैसे डीडीटी लिया, जैसे मर्क्यूरी लिया जो पानी में मिल जाता है, फिर उसको खाने वाला जो जीव ऊपर है उसमें ये एक्यूमुलेट होने लग जाता है, फिर उसको खाने वाले में और ज्यादा एक्यूमुलेट हो जाता है, और ऐसे ही जो सबसे ऊ-, अ, फूड चेन में सबसे ऊपर होता है उसके पास सबसे ज्यादा बढ़कर जो है वो टॉक्सिक कंपोनेंट उसके शरीर में चला जाता है। यहाँ पे जो लास्ट लाइन कुछ अजीब सा लिखा है, concentrated in the organism at lower trophic level, इसके कारण स्टेटमेंट रॉन्ग है। The effect of toxins are magnified in the environment through food webs, बिल्कुल सही है।
समझ में आ गया? समझ में आ गया? सो आंसर क्या होगा? Fourth is the answer, first is wrong. एकदम ही एक तो ना क्वेश्चन का, मैं सही बता रही हूँ, ये मुझे स्टेटमेंट पढ़कर भी थोड़ा सा लग रहा है कि यार क्या बना दिया इन्होंने, एकदम ही घुमा फिरा के कुछ भी बनाया है। बट बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन ये है। बायोमैग्निफिकेशन में क्या होता है, ये तुमको मैंने डीडीटी का जब पढ़ाया था तभी समझाया था कि वाटर में बहुत कम अमाउंट में डीडीटी होता है। कितने अमाउंट में होता है? 0.003 पार्ट्स पर बिलियन, बिलियन में, मिलियन में भी नहीं, बिलियन में है, इतने ही अमाउंट में डीडीटी है। इसको फिर जू प्लैंकटन ने खाया तो इसमें आया 0.04, स्मॉल फिश ने खाया तो बढ़, देखो बढ़ता जा रहा है, 0.5 हो गया, लार्ज फिश ने खाया तो 2 ppm हो गया, और ईगल ने जब खाया तो 25 ppm इसके अंदर जो है डीडीटी का कंसंट्रेशन आ गया। And this is the reason कि ईगल्स जो है वो खत्म होते जा रहे हैं। और हम भी जो है पूरे फूड चेन में सबसे हायर लेवल पे हैं, इसलिए जब हम फिश खाते हैं या ऐसे कुछ भी एनिमल्स जिसके अंदर डीडीटी है या मर्क्यूरी है, इसका जब एक्यूमुलेशन बढ़ता जा रहा है तो हमको सबसे ज्यादा हानि होती है, क्योंकि पूरे फूड चेन में हम सबसे ऊपर पे हैं। ठीक है, ये वाला, ये जो कंसेप्ट है ना, ये बहुत बार रिपीट होता है, बता दे रही हूँ, प्लीज इसको अच्छे से समझ लेना, ये हर बार रिपीट होता है, हर बार UGC NET इसको हर बार रिपीट करता है। चलो थर्ड क्वेश्चन पे आ जाओ। हाँ, एक्यूमुलेशन का स्टेटमेंट है, यस शालू। चलो एयर क्वालिटी इंडेक्स कल हमने पढ़ा था, अब इसी में से मैं सोचा कि तुम लोगों ने अगर ध्यान से देखा हो तो इस क्वेश्चन का आंसर दो। Air quality index is represented in, कौन से यूनिट में, कौन से स्टाइल में जो है एयर क्वालिटी इंडेक्स बताया जाता है? ये ना एबीसीडी हिंदी में तो कुछ अजीब ही तरीके से हो गया है, पूरा ही शुद्ध हिंदी आ गया है। बताओ, सब अलग अलग दे रहे हैं ना, मतलब सबको लगता है कि चलो यार ये माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब है, कुछ ना कुछ तो ऐसा ही होगा, माइक्रोग्राम। कोई बोलेगा पीपीएम में मैम, पार्ट्स पर मिलियन। अबे पार्ट्स पर मिलियन में तो अभी तुमने डीडीटी का कंसंट्रेशन देखा है, एयर क्वालिटी इंडेक्स में कहां से पार्ट्स पर मिलियन आ जाएगा? जो लोग बी कर रहे हैं जरा सोच समझ के करना।
फिर कुछ सोच रहे हैं यार परसेंटेज में होता है शायद। <laughs> देखो यार इतना सिंपल क्वेश्चन है, एक लाइन का क्वेश्चन है और ये पक्का जो है सिक्सटी परसेंट बच्चे गलत करते हैं। अगर अभी यहाँ पे कुछ वोटिंग वाला होता ना तो मैं बता रही हूँ परसेंटेज में सिक्सटी परसेंट बच्चे या सेवेंटी परसेंट बच्चों ने इसको गलत कर रखा है, बहुत कम बच्चों ने सही किया है। And the correct answer is numbers. Numbers में होता है, सिंपल नंबर्स में। तुमने देखा नहीं था कल मैंने समझाया तुमको, ये रहा ये चार्ट, जीरो टू फिफ्टी क्या है, ये नंबर है, नंबर है ये। Fifty one to hundred satisfactory, one hundred one to two hundred moderately polluted, ये these are in simple numbers, ठीक है, ठीक है। और ये ना, ये याद रखना बेटा, कम से कम गुड और सीवियर का जो है ऊपर सबसे टॉप मोस्ट और सबसे नीचे वाले का याद कर लेना। ये तुमसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि गुड का कितना रेंज होता है, उसका पूछा भी गया होगा पहले। जीरो टू फिफ्टी गुड में आता है और four hundred one to five hundred यानी कि ये है सीवियरली पॉल्यूटेड है वो सिटी जहां पे भी ये नाप रहा है एयर क्वालिटी इंडेक्स। आपका एयर क्वालिटी तो बिल्कुल ही एकदम जीने लायक है ही नहीं, जी क्यों रहे है, कैसे है वो, ठीक है। Four hundred one to five hundred और जीरो टू फिफ्टी गुड में आता है, याद रखना, ठीक है। यस, शालू ने इसको पूरा याद कर लिया है। अब आते हैं हम लोग हमारे टॉपिक पे, वो है वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। चलो पहले इस स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन का आंसर तो कई लोगों को पता भी होगा, तो कोशिश करो इसको आंसर देने की, फिर हम लोग समझेंगे कि क्या होता है वोलाटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड, वाष्पशील कार्बनिक यौगिक। मतलब हिंदी वालों को है ना सौ तोपों की सलामी देती हूं मैं, पता नहीं कैसे याद कर लेते हैं ये लोग, वाष्पशील कार्बनिक यौगिक। चलो बताओ। Good morning Shikha, Naina, everybody, all in one geography, Kirti, सभी को गुड मॉर्निंग बेटा, सभी को गुड मॉर्निंग। टाइम पे आ जाया करो, ग्यारह बजे डॉट आ जाया करिए। चलिए बताइए, वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो उसका आंसर बताओ। Are they emitted from vehicles? क्या पहला स्टेटमेंट सही है? दूसरा स्टेटमेंट है volatile organic compounds are emitted from some trees. कभी सुना है क्या? चलो बताओ, आंसर करो। अच्छा तभी मैं सोचूं शालू का ईवीएस है ना, ईवीएस वालों का तो एकदम ही मजा आ जाता होगा एनवायरनमेंट पढ़ने में। चलो अब मैं तुम लोग को जो है ना, आ जाओ भैया कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ सारे के सारे, और वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है तुम लोग को आज मैं पढ़ाती हूँ, और इसमें जो है हम बहुत कुछ समझेंगे, तुम्हारे अच्छे खासे नोट्स बन जाएंगे इस, ठीक है। चलो आ जाओ, कॉपी पेन उठा लो और हम आ जाते हैं बोर्ड पे, ठीक है। सबसे पहले हम लिखेंगे वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। कंपाउंड क्यों बोलते हैं? ये दो चार जो अपने कार्बन एलिमेंट तो रहता ही रहता है, साथ में और भी एलिमेंट्स जुड़कर जो है कंपाउंड बनाते हैं। तुम लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, है ना, जैसे H two O water compound है, ठीक है। चलो अब ये इसको हिंदी में क्या बोला था हमने? वाष्पशील कार्बनिक यौगिक, ठीक है। अब ये सबसे पहले ध्यान देना, वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है वो ग्रुप ऑफ कंपाउंड्स है जिसमें मेनली कार्बन होता है। क्या होता है ये? Group of compounds containing carbon. देखो मैं जो ये लिख रही हूं ना, इसका कारण ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन में तुमसे पूछा जा सकता है कि वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और group of compounds containing hydrogen, containing oxygen, ऐसे करके स्टेटमेंट तुमसे पूछ सकते हैं। इसलिए हर स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से रखना कि कार्बन होता है इसमें मेनली, ठीक है। <coughs> इसके अलावा वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड की जो खासियत वो ये है कि ये इजीली कन्वर्ट हो जाता है वेपर में, वेपर यानी वाष्प में, इजीली कन्वर्ट इनटू वेपर और गैस। इसलिए तुम देखते होगे जो पेंट करते हैं ना, पेंट में जो थिनर होता है उसमें वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स मिलते हैं। हम इसके सोर्सेज भी पढ़ेंगे तो तुमको और अच्छे समझ में आएगा। इसके अलावा क्या है, ये लो वाटर सॉल्युबिलिटी होती है, मतलब पानी में जो है ना इसकी घुलनशीलता बहुत कम होती है, लो वाटर सॉल्युबिलिटी, ठीक है। इसके अलावा ध्यान रखो कि ये जो है इंडोर यानी कि घर में ज्यादा पोल्यूशन होता है due to volatile organic compound, क्योंकि हम घर में ज्यादा यूज करते हैं वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो higher in indoor than outdoor, यानी कि ये एक ऐसा है प्राइमरी कंपोनेंट जो कि आपको इंडोर में ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है एज कंपेयर टू आउटडोर, ठीक है। अब इसके अलावा तुम ये समझो कि वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है इसमें, अभी मैं तुमको लिस्ट दूंगी पूरे वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का, इसमें जो है बेंजीन, बेंजीन रिंग तुमने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा एक टाइम पे, तो बेंजीन और फॉर्मल्डिहाइड, ये इसके नाम याद कर लो भाई, ये दोनों जो वीओसी है ना, they are actually proven carcinogen. ये प्रोवन कार्सिनोजेन है, यानी कि प्रूव हो चुका है कि इसके कारण जो है कैंसर होता है। कार्सिनोजेन बोलते हैं इसको, कार्सिनोजेन। कार्सिनोजेन यानी कि कैंसर, जो, जो, जो कंपाउंड या जो एलिमेंट जो है आपको कैंसर दे सकता है, कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी, वो है बेंजीन और फॉर्मल्डिहाइड वीओसी में। ठीक है, अब याद रखना कि भाई ये देखो, ये लिस्ट मैं तुमको दिखा देती हूँ, दिस इज द लिस्ट। पहले आंसर तो बाद में देखेंगे, लिस्ट देखो, ये पूरा लिस्ट है, तुमको ये पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, यहाँ पे ध्यान से देखना। और हर कंपाउंड का एटमॉस्फेरिक लाइफ टाइम मैंने यहाँ पे दे रखा है। तो इसमें जो है मैंने बोला फॉर्मल्डिहाइड और हमारा जो बेंजीन है ये कार्सिनोजेन है। क्या है? कार्सिनोजेन। ठीक है, दस दिन रहता है ये एटमॉस्फेयर में। और इसके सोर्स क्या है? Industrial emission, vehicle emission, biomass burning, और फॉर्मल्डिहाइड का वीओसी ऑक्सीडेशन, बायोमास बर्निंग। देखो बायोमास बर्निंग कितना मेन सोर्स बनता जा रहा है, वेहिकुलर एमिशन से कितने खतरनाक निकलते हैं। अब इनमें से एक ऐसे भी कंपाउंड है जो इतने ज्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं होते हैं, वो है इथेन और है प्रोपेन। याद रखना इथेन और प्रोपेन जो है ना वो इतने ज्यादा खतरनाक नहीं होते, लो डेंजर्ड बोल सकते हो या लो डेंजर होता है इससे। ये ज्यादा प्रॉब्लम मतलब बहुत जल्दी जो है ना सेकेंडरी पॉल्यूटेंट में कन्वर्ट नहीं होता। अब मैं तुमको बताती हूँ, पूछोगे तुम लोग कि मैम वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड इतना खतरनाक कैसे होता है भाई, क्या रीजन क्या है? तो रीजन ये है कि बेटा इसके जो रिएक्शंस होते हैं ना, इसको ध्यान में रखना है हमको कि भैया ये इतना खतरनाक क्यों बन जाता है। तो ऐसा है कि जो देखो तुम सभी जानते हो, हम लोग पढ़ चुके हैं कि O three ozone, ground level ozone जो है, ग्राउंड लेवल बोलो इसको, ग्राउंड लेवल भी बोलते हैं या ट्रोपोस्फेरिक ओजोन भी बोलते हैं। ये मैं तुमको कई बार समझा चुकी हूं कि ये आई इरिटेशन और कई तरह की जो बीमारियां हैं ग्राउंड लेवल ओजोन के कारण होती है। ठीक है, है प्रॉब्लमेटिक। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था smog, photochemical smog, this is also problematic. इसके बारे में भी पढ़ा था हम लोगों ने कि यार ये भी दिक्कत देता है। फिर कल हम लोगों ने पढ़ा कि पर्टिकुलेट मैटर 2.5 कितना ज्यादा हार्मफुल है, है ना। ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। अब तुमको मैं बता दूं कि ये तीनों चीज बनने में वीओसी का सबसे बड़ा हाथ है। तो रिएक्शन ऐसे होता है कि जो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है जितने भी तुम देख रहे हो, ये क्या करते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स। ये कल हम लोगों ने पढ़ा था नाइट्रोजन ऑक्साइड्स। नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में क्या आएगा, एनओ और NO2, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, इसके साथ मिलकर in the presence of sunlight, sunlight चाहिए उसके लिए तभी फोटोकेमिकल रिएक्शन होगा।
In the presence of sunlight जो है ये तीनों चीजें बना देते हैं। क्या? ओजोन, स्मॉग और PM 2.5, particulate matter 2.5 बनता है। और तीनों के तीनों तुमको पता है कितने ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होते हैं। ये तो चलो फोटोकेमिकल रिएक्शन के कारण ये तीनों चीजें बनाई इसने, वीओसी ने, और अकेला वीओसी भी अगर ज्यादा देर तक आप इसके एक्सपोजर में रहे तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो in this way VOC is harmful to human health. पता होना चाहिए कि भैया वाष्पशील कार्बनिक यौगिक जो है वो क्या-क्या करता है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स के साथ दोस्ती करता है और अपने दोस्ती करने के साथ साथ तीन खतरनाक खतरनाक विलेन को पैदा करता है। भाई इनकी जो दोस्ती है ना वो इतने खतरनाक विलेन्स पैदा करती है कि आप देख ही रहे हो कितनी सारी प्रॉब्लम होती है। ठीक है, अब यहाँ पे समझो, ये तुम लोगों ने देख लिया कि इथेन और प्रोपेन लो डेंजर है, बेंजीन और फॉर्मल्डिहाइड जो है वो तुमको प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अब यहाँ देखो कई कई ऐसे कंपाउंड है जिनके सोर्सेस देखो क्या है, प्लांट्स, प्लांट्स, प्लांट्स। मतलब तुम देखो प्लांट्स भी जो है, हम, हम हमेशा से पढ़ते थे कि trees are very good for the environment, लेकिन हमको ये पता नहीं था कि कुछ ट्रीज ऐसे भी होते हैं जो वीओसीज रिलीज करते हैं and you know how VOCs are harmful. समझ में आया? तो ये देखो यहाँ पे सबसे पहले ध्यान दो कि वीओसी के सोर्सेस क्या है। तो सोर्सेज में तुम देख लो एरोसोल स्प्रेज, जितने स्प्रे स्प्रे यूज करते हो सब जो है वीओसी रिलीज करते हैं। पेस्टिसाइड, वुड प्रिजर्वेटिव, पेंट जो तुम लगाते हो, थिनर, घर में पेंट होता है वीओसी रिलीज करता है। एयर फ्रेशनर तो हम बड़ी खुशी से लेकर आते हैं, टॉयलेट में डालते हैं, घर में एयर फ्रेशनर, भाई पता है कि वीओसी रिलीज कर रहा है ये। डिसइंफेक्टेंट, क्लींजर, अब मेरे को सबसे ज्यादा तो हैरानी हुई ड्राई क्लीन्ड क्लोथिंग। भैया खुशी खुशी जाते हैं ड्राई क्लीनर के पास, हैं, खुशी खुशी जाते हैं ड्राई क्लीनर के पास। तुम लोग भी साड़ी को मैम ड्राई क्लीन कराएँगे, है ना, सूट को हम सारे जो ब्लेजर व्लेजर होते हैं सब जेंट्स लोग ड्राई क्लीन कराने जाते हैं। तुम जानते हो ड्राई क्लीन क्लोथ जो तुम्हारे पास आता है वो ये वीओसी रिलीज करता है, याद रखना, ठीक है। Office equipment, printer, copier, gasoline, wood burning, diesel emissions, vehicular emissions तो खैर होता ही होता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन कुछ कुछ ऐसी भी चीजें हैं जो हमें पता नहीं होती है और वीओसी रिलीज कर रही है, तो याद रखना। अब ये तो हमारे हुए एंथ्रोपोजेनिक, यानी कि ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण या हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो रिलीज कर रहे हैं वीओसी। सबसे ज्यादा आश्चर्य की बात यह है कि नेचुरली भी वीओसी रिलीज हो रहे हैं। हाउ?
फॉरेस्ट, मैंने बताया ना ट्रीज के कारण कुछ ट्रीज जो होते हैं वो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड रिलीज करते हैं। ओशन, टर्माइट्स, टर्माइट्स दीमक जो लगते हैं भाई, ये भी वीओसी रिलीज करते हैं। जितने वेटलैंड है इसको बॉक्स बोलते हैं, B O G S box. अभी मैं तुमको आने वाले स्लाइड में फोटोग्राफ भी दिखाऊंगी बॉक्स का, ठीक है। जो ना वो मैशी एरिया नहीं होता, दलदल जैसा, पूरे पौधे उसमें सड़ रहे होते हैं, that is bog, वो भी वीओसी रिलीज कर रहे हैं एटमॉस्फेयर में, ठीक है। और साथ साथ जो वोल्केनिक इरप्शन होता है, वोल्केनिक इरप्शन, ये भी जो है वीओसीज रिलीज कर रहे हैं। तो ये सोर्सेस का नाम याद रखना, सोर्सेस से अकेला क्वेश्चन आ जाता है, और खासकर जो ये नेचुरली है ना, इसको ज्यादा ध्यान रखना, ठीक है। चलो ये हो गया। तो हिंदी में भी मैंने डाल दिया है, वायुमंडल में जो है प्राकृतिक रूप से कैसे तुम्हारा वीओसी जा रहा है, जंगल, महासागर, दीमक, आर्द्र भूमि, वेटलैंड को बोलते हैं आर्द्र भूमि, और ज्वालामुखियों द्वारा, ठीक है। अब मैं तुमको रिएक्शन बता ही दिया कि वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड और एनओएक्स जो है मिलकर ग्राउंड लेवल ओजोन और फाइन पर्टिकुलेट मैटर, साथ में जो स्मॉग है वो सब ये बनाता है, ठीक है। अब इंपैक्ट कैसे डालता है तुम्हारे हेल्थ को, तो देखो यार हमने पढ़ ही लिया है कि जो ओजोन है वो तो सरोगेट है किसकी, आई इरिटेशन की। तो ग्राउंड लेवल ओजोन अगर वो क्रिएट कर रहा है तो आंख को इरिटेट करेगा, नोज एंड थ्रोट को इरिटेट करेगा। अस्थमा, अगर कोई अस्थमा रोगी है तो और ज्यादा वो परेशान हो जाएगा। इसके अलावा वीओसी अकेला भी जो है आपको ये सारे डैमेज कर सकता है, liver, kidney, central nervous system, nausea, उल्टी होने लग जाएगी। तुम नोटिस करना, ये मेरे साथ भी होता है, पता नहीं कितने लोगों के साथ होता होगा। जब मेरे को ना कभी भी जो ये एयर फ्रेशनर्स होते हैं, ये अगर थोड़ा सा भी ज्यादा देर तक अगर मुझे आया ना महक, तो मुझे उल्टी होने लग जाती है। पता नहीं कितने लोगों के साथ होता है। मैं हमेशा सोचती थी कि what is the reason, the reason is this कि नोजिया मतलब क्या हुआ, आपको वॉमिटिंग टेंडेंसी आने लग जाती है। तो वीओसीज के कारण हेडेक होने लग जाएगा, हेडेक भी होता है बहुत ज्यादा अगर एयर फ्रेशनर बहुत देर तक तुम इनहेल करोगे तो। ओके, सो ये सब है। लॉस ऑफ कोऑर्डिनेशन, आपको विजुअल इंपेयरमेंट हो सकता है, अंधापन जैसा आ जाए, मेमोरी लॉस होगा। और जो मैंने आपको बताया बेंजीन एंड फॉर्मल्डिहाइड जो है वो प्रोवन कार्सिनोजेन है, ये तो कैंसर दे देता है, ठीक है, ये सब ध्यान रखना। इसके अलावा जो मैंने तुमको ट्रीज की बात बोली, अब ये मेरे साइड में ये पिक्चर देखो, ये साइड में जो है ना, इसका नाम है व्हाइट स्प्रूस, इस, इस प्लांट का नाम है व्हाइट स्प्रूस। ये ना एक तरह का वीओसी रिलीज करता है। वो क्या होता है उसका नाम, मोनोटर्पिन, याद रखना, ठीक है, मोनोटर्पिन।
यही है वो वीओसी जो रिलीज होता है एटमॉस्फेयर में। और सिर्फ यही प्लांट नहीं, बहुत सारे प्लांट्स जो है ना ये वीओसी रिलीज करते हैं। व्हाट इज द रीजन? उसका रीजन है to attract pollinator and to repel harmful insect and animals. मतलब जो हानिकारक कीड़े होते हैं ना उसको दूर भगाने के लिए वो वीओसी रिलीज करते हैं। और तुमको पता है वीओसी जो है वो हाईली तुरंत इवेपोरेट हो जाता है, हवा में तुरंत फैल जाता है, क्योंकि तुरंत इवेपोरेट होने वाला है, तभी तो इसको वोलाटाइल बोलते हैं, वाष्पशील। तो ये तुरंत क्या होता है, या तो पॉलिनेटर को अट्रैक्ट करेगा, जो परागण होते हैं, परागणक जो होते हैं उसको आकर्षित करेगा, और जो हानिकारक कीड़े हैं उसको भगाने का काम करेगा। और कई बार जो ट्रीज होते हैं ना वो अगर स्ट्रेस में हुए ना तो वीओसी रिलीज कर देते हैं। तो मतलब तुम देखो कहीं ना कहीं प्लांट्स भी जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये जो है तुम्हारा पूरा मैंने जानकारी तुमको दे दी है पूरे वीओसी की, इससे ज्यादा जानना जरूरी नहीं है। वीओसी क्या होता है, वीओसी कितने टाइप के होते हैं, क्या सोर्सेज हैं, how they react in the atmosphere, कि वो क्या-क्या निकाल के लेते हैं, मतलब क्या, अ, रिजल्ट देते हैं आपको। और कुछ कंपाउंड के नाम है, उसके एटमॉस्फेरिक लाइफ टाइम थोड़ा बहुत याद रखना जो थोड़े इंपॉर्टेंट है, जैसे बेंजीन का दस दिन रहता है, फॉर्मल्डिहाइड एक दिन रहता है, इतना थोड़ा बहुत ध्यान रखना, ठीक है। बस चलो, तो इसका जो आंसर था हमारा, अब वापस से क्वेश्चन में आते हैं। यहाँ लिखा है volatile organic compounds are emitted from vehicles, ये तो सही है भाई, वेहिकुलर एमिशन से होता है। और यहाँ लिखा है volatile organic compounds are emitted from some trees, हमने देख लिया एग्जाम्पल, हमने देख ही लिया व्हाइट स्प्रूस, ठीक है। तो ये सारे जो है आपको वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड रिलीज करते हैं। So both statement one and two are true, ठीक है, समझ में आ गया। एनी डाउट हियर? किसी को भी कोई डाउट? कोई डाउट? चलो, तो जितने लोग फोर्थ कर रहे थे, सेकंड, थर्ड, अब आंसर समझ में आ गया, आ गया होगा that the answer is first. Okay, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, रिलेटेड टू वीओसीज ओनली। ये देखो नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारी स्क्रीन पे, फिफ्थ क्वेश्चन बताओ। अब इन लोगों ने वीओसी नहीं लिखा है, ये अभी अभी जून का ही क्वेश्चन है ये, इन्होंने वीओसी नहीं लिखा। अगर तुमको पता नहीं होगा वीओसी कि formaldehyde is also one of the VOC, तो इस क्वेश्चन का आंसर बना ही नहीं पाओगे। Give the answer of this question. आज ही रूम फ्रेशनर बाहर कर देगी भावना। <laughs> और नहीं तो क्या। Okay Samiksha, welcome to JRFadda dear.
यस, तो ये तुम लोगों ने पढ़ ही लिया कि फॉर्मल्डिहाइड जो है वो इंडोर एनवायरनमेंट में सबसे ज्यादा होता है, thousand times higher than the outdoor environment, बिल्कुल सही है। और formaldehyde is a known carcinogen, अभी हमने पढ़ लिया, बिल्कुल अभी अभी पढ़ा। अब देखो इस एक कंसेप्ट से तुमको कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, ठीक है, done, both one and two are true. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। अब वीओसी के बारे में और भी जानो। Which of the following statements about the VOCs are correct? Headache होता है ना, वही। I have so many indoor plants. <laughs> Pasang, हर प्लांट वीओसी रिलीज नहीं करता है, ये ध्यान रखना, हर प्लांट नहीं करता, कुछ ही करते हैं, ठीक है। और कई इंडोर प्लांट्स तो अच्छे भी होते हैं, ठीक है, जो आप रख सकते हैं बिल्कुल। They are, they are actually releasing oxygen, तो वो आपके लिए अच्छा भी होता है। वंशिका, लाइव टाइमिंग मतलब आप ग्यारह बजे आ जाओ पेपर वन के लिए, ग्यारह बजे जो है हर रोज आ जाया करो, Monday to Friday for paper one. और अगर एजुकेशन सब्जेक्ट है तो वन पी एम पे यूट्यूब पे। देखो यार, वीओसी बताओ मुझे, क्या ये एसिड कराता है एसिड रेन? नहीं। Cause cancer, yes. They play an important role in the formation of photochemical smog, yes. So what is the answer? B and C only. खत्म। What is the answer? B and C. ये एसिड रेन नहीं कराता। एसिड रेन क्यों होता है अभी हम आ-, आगे पढ़ेंगे। किन दो एलिमेंट के कारण, किन दो पॉल्यूटेंट के कारण एसिड रेन होता है, याद रखना, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, ये जो दोनों मिलते हैं ना, ये कराते हैं एसिड रेन। आम्लीय, अम्लीय वर्षा, अम्लीय वर्षा बोलते हैं इसको, एसिड रेन। इसको ध्यान रखना, अभी क्वेश्चंस भी आने वाला है। Sulphur dioxide is also primary pollutant और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स तो हम पढ़ ही चुके हैं, ये दोनों जब मिलते हैं तब एसिड रेन होता है। यस शालू, वेरी गुड। ठीक है, ये देखो मैंने डाल भी दिया है, sulphur dioxide and nitrogen oxides. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। सूट पार्टिकल्स, अभी ये कुछ नया है, बताओ। क्या हिंदी में लिखा है कालिक, क्या कालिक ही बोलते हैं इसको? कालिक के कण क्या है बताओ, सूट पार्टिकल्स क्या है?
नहीं नहीं भावना इतना तो नहीं पूछेंगे कि कौन से प्लांट करते, एक तुमको बता ही दिया मैंने व्हाइट स्प्रूस, और भी ढूंढ लेना। एक पाइन नीडल भी होता है, एक पाइन नीडल भी होता है एक प्लांट, पाइन नीडल, ठीक है। पाइन्स होते हैं ना, पाइन नीडल नहीं होता, सॉरी, पाइन्स होते हैं ना जो, उसके नीडल जो है ना ये रिलीज करते हैं वीओसी, पाइन नीडल थोड़ा ना बोलेंगे, पाइन्स, ये भी वीओसी रिलीज करते हैं। एक व्हाइट स्प्रूस बोला मैंने, ऐसे कुछ नाम नहीं पूछेंगे लेकिन अगर दो चार नाम ध्यान रखोगे तो बढ़िया है, ऐसे तो मुझे ही लगता पूछना चाहिए। चलो वेरी गुड। सूट पार्टिकल्स जो है, सूट पार्टिकल्स क्या होते हैं? देखो सूट पार्टिकल्स ना क्या होता है, इनकम्प्लीट कंबशन के कारण जो अपना ये जो फॉसिल फ्यूल्स का इनकम्प्लीट कंबशन होता है ना, उसके कारण ये सूट पार्टिकल्स बनते हैं, ठीक है। समझो ये यहाँ मैंने बताया है, ये सूट पार्टिकल्स क्या होते हैं, फाइन ब्लैक और ब्राउन पाउडर होते हैं, थोड़े थोड़े स्टिकी होते हैं, स्टिकी चिपचिपा हो, चिपचिपे होते हैं। और ये कैसे बनते हैं, ये इनकम्प्लीट कंबशन यानी जो आधा अधूरा जलता है ना, बस उसके कारण ये बन जाते हैं। एमॉर्फस कार्बन होता है इसके अंदर, और कंबशन, इनकम्प्लीट कंबशन किसका, वही कोयले का, ऑयल, वुड, ये जो है ना फॉसिल फ्यूल्स, फॉसिल फ्यूल्स के, याद रखना फॉसिल फ्यूल्स के इनकम्प्लीट कंबशन के कारण ये सूट पार्टिकल्स जनरेट होते हैं, इसलिए इसको कार्बन ब्लैक या ब्लैक कार्बन बोला जाता है। लैंप ब्लैक, काले काले से होते पाउडर जैसे, ठीक है। और ये बता दूं, this is PM two point five, particulate matter two point five, इतने छोटे होते हैं ये, 2.5 माइक्रोन से भी कम होते हैं, ठीक है। टॉक्सिक ऑब्वियसली होते हैं, ये कोर्स साइज नहीं होते, मोटे आकार के नहीं होते। 2.5 हो गया तो मोटा आकार तो होगा ही नहीं, बस बी को हटा दो, आंसर मिल गया। Contribute in global warming, toxic होते हैं और ये ऑब्वियसली छोटे हैं, 2.5 है तो लंग्स में अंदर तक जाकर बैठ जाते हैं, ठीक है। That can penetrate into deeper parts of the lungs, और इसी से आपको ब्रोंकाइटिस जो बीमारियां होती है जितनी भी, वो इसके कारण हो जाती है। अस्थमा जो है ये सब सारे एग्रीवेट हो जाते हैं, ठीक है। So the answer is A C D and D. Soot particles याद रखना, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। विच ऑफ द फॉलोइंग, अब देखो ये अभी पढ़ाया मैंने, which of the following pollutants is responsible for acid rain formation, अभी आया है, इस बार भी आया हुआ है, दिसंबर में भी ये क्वेश्चन पूछा है। अब बताओ जिसके भी शिफ्ट में आया होगा इसे तो तुरंत एक मिनट के अंदर बना दिया होगा अगर उसको पता होगा तो। एसिड रेन फॉर्मेशन के लिए कौन जिम्मेदार है बताओ?
Yes, very good. तो the answer is simple, the answer is sulphur dioxide. हो गया। अब देखो बेंजीन इसमें से वीओसी है, कार्बन मोनोऑक्साइड हम जानते हैं कैसे निकलता है, मीथेन के बारे में हम आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे। बता दूं methane is also one type of VOC, ये भी ध्यान रखना भाई, methane is also one type of VOC. और अब जब हम लोग ग्रीन हाउस गैसेस पढ़ेंगे ना तो वहां पे मीथेन को भी पढ़ेंगे। आने वाले क्लासेस में जुड़े रहना इन्वायरमेंट के लिए, मैं इन्वायरमेंट में बिल्कुल लग गई हूँ। तो यहाँ पे जो है हम लोग अब आने वाली क्लासेस में ग्रीन हाउस गैसेस पढ़ेंगे और यहीं से मैं आपको ग्रीन हाउस गैस पे जितने भी प्रोटोकॉल्स आए हैं उसको भी हम कवर करेंगे। इससे क्या होगा, जब तुम प्रोटोकॉल्स पढ़ते हो ना, जितने भी प्रोटोकॉल्स आए हैं, क्या होता है बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, यार इतने सारे प्रोटोकॉल्स आए हैं किस किस से रिलेटेड है। तो जब मैं ग्रीन हाउस गैस तुमको पढ़ाऊंगी तभी तुमको क्योटो प्रोटोकॉल के बारे में जो है डीप में समझाऊंगी, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या था, ये सब चीजें पढ़ाऊंगी जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन में पूछा जाता है। ठीक है, तो ये अब हमारा आने वाला जो है फोकस एरिया रहेगा ग्रीन हाउस गैसेस, तो यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। लो एक और आ गया, which of the following air pollutants cause acid rain. जून में पूछा गया था ये क्वेश्चन। वायु प्रदूषक अम्लीय वर्षा का कारण बनता है कौन सा? चुन लो जरा इसमें से। NO3 नहीं, मैंने बताया था ना NO3 बन ही नहीं पाता बेटा, तुम लोगों ने केमिस्ट्री नहीं पढ़ी है लगता है ठीक से बेटा। <laughs> ये ना, ये नेगेटिव चार्ज आ जाता है, ये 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 कोई पॉल्यूटेंट नहीं है। पॉल्यूटेंट जो है वो है नाइट्रिक ऑक्साइड NO, कल मैंने पढ़ाया था आपको NO2, ये दोनों जो है ये होता है NOx, यानी नाइट्रिक ऑक्साइड्स बोलते हैं ना हम लोग, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, उसमें NO आता है और NO2 आता है। ठीक है, ये दोनों एयर पॉल्यूटेंट है। और N2O जो होता है ना, ये नाइट्रस ऑक्साइड है, इसको लाफिंग गैस बोलते हैं, और this is green house gas, green house gas है ये। ठीक है, N2O nitrous oxide. चलो तो इसमें हमने समझ ही गए कि सल्फर डाइऑक्साइड मैम आएगा, और आपने कहा था नाइट्रोजन ऑक्साइड्स आता है, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स में क्या होता है हमारा नाइट्रिक ऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड। तो खत्म। What is the answer? A B and D is the answer. Okay, very good, perfect. चलो अब लास्ट क्वेश्चन कर लो आज की क्लास का, which among the following are sources of VOCs. देखो जून एग्जाम में ही देख लो तुम, जून एग्जाम में ही वीओसीज को लेकर कितने क्वेश्चन, अभी तो मैंने बहुत सारे डाले भी नहीं, वीओसीज को लेकर अकेले कितने सारे क्वेश्चंस दिख रहे हैं तुमको।
Yes, very good, all in one geography. Methane, methane तो गार्बेज हुआ, और भी जगह से मीथेन रिलीज होता है, मीथेन के बारे में हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। यस, तो सारे के सारे हो गए। देखो व्हीकल भी हो गया, प्लांट्स भी हो गया। अगर तुमने नहीं पढ़ा होता तो तुमको लगता है यार टर्माइट कहाँ से होगा, दीमक कब से वीओसी रिलीज करने लग गए। पर तुमको अभी बताया ना नेचुरल सोर्स में दीमक भी आएँगे, है ना। और देखो कितने nta स्मार्ट है कि उसने एक ऑप्शन जो है A B D and E भी ले रखा है। किसी को अगर थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ तो वो ये डाल, ये हटा देगा, अरे यार यही होगा ऑप्शन में, दीमक कहाँ से आएँगे। लेकिन दीमक भी है, पावर प्लांट तो है ही, और बॉक्स, ये वेटलैंड नहीं लिखा है इन्होंने, ये क्या लिखा है, बॉक्स। बॉक्स वर्ड याद रखना इंग्लिश वालों, बाकी हिंदी में दलदल लिखा हुआ है, ठीक है। सो दिस तो आंसर क्या होगा, fourth is the answer, A B C D and E, सारे के सारे जो हैं वो वीओसीज रिलीज करते हैं, ठीक है। अब ये देखो मैंने बॉक्स का एक फोटो डाल दिया है तुमको, ये देखना इस टाइप का दिखता है पूरा दलदल वाला जो ना, तुम्हारे गाँव वाँव में भी बहुत दिखता है, गाँव के एरिया में भी, रूरल एरियाज में बहुत ज्यादा दिखता है। अब इसको क्या बोलते हैं ना, ये लोग जो रिलीज करते हैं ना इसको बायोजेनिक वीओसीज बोलते हैं, ये ध्यान रखना। सिर्फ वीओसी नहीं बोला जाता है, जो प्लांट्स और जो ये वेटलैंड से जो रिलीज होता है ना वीओसी, इसको बोलते हैं बायोजेनिक वीओसीज। ये एक नया वर्ड है, सिर्फ वीओसी नहीं बोलते, बीवीओसी बोलते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान रखना, ओके। चलो तो आज की क्लास हम लोग यहीं एंड करते हैं, और बहुत कुछ छोटे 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 हम लोगों ने आज कंसेप्ट पढ़े हैं, सबको अपने नोट्स में ऐड करते जाना, ठीक है। जितने लोग भी यूट्यूब पे सिर्फ निर्भर हैं उनके लिए बोल रही हूँ, पढ़ने का तरीका होता है, अगर यूट्यूब से ही पढ़ना चाहते हो so the way how to crack JRF with the help of only YouTube videos, उनके लिए एक टिप है कि जब आप पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं तो इन्वायरमेंट की एक अलग से नोट्स, मतलब एक अलग से जो है ना किताब बना ले, ठीक है, एक अलग से नोटबुक बना ले। और जब आप जो यूनिट पढ़ते हैं, जैसे कि आज, जैसे कल आपने पर्टिकुलेट मैटर पढ़ा, तो एक नोट्स में जहाँ आप पर्टिकुलेट मैटर के बारे में लिख रहे हैं उसके आगे ना दो चार पेज छोड़ के रखें। ऐसा नहीं कि एक पेज पे पर्टिकुलेट मैटर पढ़ लिया, फिर अगले पेज में वीओसी पढ़ लिया, वीओसी डाल दिया, फिर उसके अगले पेज में कुछ और मिल गया वो डाल दिया। इसके कारण क्या होगा, तुमको कंफ्यूजन होने लग जाएगा कि यार आ, अब तुम्हें कहीं और कुछ पर्टिकुलेट मैटर के बारे में मिलेगा, तुम कहीं और ऐड कर दोगे। तो इससे क्या होता है, एक साथ एक नोट्स नहीं बन पाता, तुम्हारा खजाना नहीं बनेगा। इसको करने का तरीका क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि आप पर्टिकुलेट मैटर के बारे में नोट्स बना रहे हैं, तो कोशिश करें कि जिस जहाँ पर आपने लिख लिया उसके बाद दो से तीन पेज वहाँ छोड़ दें।
अब वहां पे जब भी पर्टिकुलेट मैटर के बारे में कुछ भी आपको नया पता चलता है ना, तो उसमें आप एड ऑन करते रहें, ठीक है। ये पढ़ने का तरीका होता है। फिर जिंदगी भर आपको जब भी पर्टिकुलेट मैटर के बारे में पता लगाना है, आप सीधे उस नोट्स को रिफर करोगे। तो अभी भी वैसे ही करना, जैसे वीओसीज के बारे में पढ़ रहे हो तो वीओसी के बारे में पूरा लिखते जाओ जहां जहां से तो पता चलता है, and make notes like this. ये उनके लिए बोल रही हूँ जो थोड़ा सा, अ, यूट्यूब पे डिपेंडेंट है खाली पढ़ने के लिए, तैयारी करने के लिए, ठीक है। एक टिप मैंने आपको दे दिया है, इसको आप जरूर फॉलो करना, this is very good tip.